नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है 5G Track Solution में। और इस क्लास में हम आपके लिए लेके आए हैं लेखांकन परिचय, यानी कि अकाउंटिंग accountancy जो आपके सब्जेक्ट है उसका पहला चैप्टर रहेगा आपके Accounting Introduction. तो इसमें आपके जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं, जिनको जिनके हिसाब से आप के जो चैप्टर वाइज नोट्स है वो भी कंप्लीट होते जाएंगे और आपका फास्ट रिवीजन भी हो जाएगा। दोस्तों एग्जाम ज़्यादा दूर नहीं है अब, तो आपके इसी वजह से हमने आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट 200 MCQ लेके आए हैं विद डिटेल सॉल्यूशन के साथ। तो ये आपके फास्ट रिवीजन में सबसे ज़्यादा काम आएंगे। अगर आप थ्योरी पढ़ते पढ़ते बोर हो गए हैं तो अब आप प्रैक्टिस करिए हमारे साथ। तो दोस्तों अगर आप पहली बार है 5G Track Solution पर तो आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर, जूनियर अकाउंटेंट के official solve paper, CET twelfth, CET UG lab assistant, agriculture supervisor, महिला supervisor, forest guard, high court LDC, इन सभी के official paper with detail solution के साथ मिल जाएंगे आपको। तो आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें। दोस्तों यहाँ पर आपको इनके अलावा भी आपको जैसे कि अभी आपकी एग्जाम है जूनियर अकाउंटेंट की, ठीक है, तो जूनियर अकाउंटेंट से रिलेटेड जो भी मटेरियल आपके आरएसआर के आपकी ट्रिक है, ठीक है, आरएसआर की आपकी ट्रिक है तो उसको भी आप देख सकते हैं। gf and ar है तो gf and ar की भी ट्रिक है, उसको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और आपके आरएसआर के 500 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही आपके gf and ar के 500 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, उनको भी आप देख सकते हैं। इसी के साथ आपको यहाँ पर ऑडिटिंग के भी मिल जाएंगे ऑफिशियल पेपर, ठीक है, जिनके ऑफिशियल पेपर्स के क्वेश्चन, ठीक है, आपको यहाँ पे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अर्थात Business Method के भी मिल जाएंगे, तो आप Business Method के भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपकी सीरीज चल रही है ये accountancy, कौन सी चलती है, तो accountancy सब्जेक्ट सब्जेक्ट है जो आपके सबसे टफ सब्जेक्ट का, उसका पहला चैप्टर चल रहा है लेखांकन, ठीक है, लेखांकन यानी कि अकाउंटिंग का परिचय। तो अकाउंटिंग से संबंधित संबंधित जो भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपके चल रहे हैं। तो चलते हैं हम पहले क्वेश्चन पर और बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो फटाफट दोस्तों कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए और जो भी आपको डाउट लगता है वो आप बेकायदा कमेंट कर सकते हैं कि भाई क्या गलत है क्या सही है। बस ये है कि जो भी आप कमेंट करें वो आप विद प्रूफ के साथ करें। जो भी आपके गलत है क्वेश्चन उसको भी आप प्रूफ के साथ करें, क्योंकि आजकल पता है बार बार में हर चीज़ अपडेट हो जाती है।
हर चीज़ अप टू डेट हो जाती है कि किसी में क्या चेंज हो गया, किसी के क्या नियम चेंज हो गए। तो बात करते हैं हम इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग, ठीक है। तो इससे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा स्क्रीन पर, और आप फटाफट इसको पढ़कर आप जवाब दीजिए, बताइए क्या होगा। पहला क्वेश्चन ये है, वित्तीय विवरण, ठीक है, वित्तीय विवरण केवल विचार करते हैं। तो जो आपके वित्तीय विवरण पत्र होते हैं ना, उनको बोलते हैं आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या आएगा, केवल जो आपके जो असेट्स होगी, आपके जो संपत्तियां और दायित्व होगी, केवल वो मौद्रिक रूप में आएगी। किस रूप में आएगी? केवल मौद्रिक रूप में। तो क्या हो जाएगा आपके डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन करेक्ट, ठीक है, मौद्रिक रूप में, ठीक है। असेट्स एंड लायबिलिटीज है वो आपके मॉनेटरी टर्म्स में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लेखांकन का आशय के अभिलेखन से है। तो जो अकाउंटिंग का मतलब क्या है बताना है, तो किसकी रिकॉर्डिंग से है? अभिलेखन मतलब रिकॉर्डिंग। तो किस चीज की रिकॉर्डिंग की जाती है आपके संव्यवहारों की और घटनाओं की। तो क्या हो जाएगा आपके दोनों, क्या हो जाएंगे? संव्यवहारों को बोलते हैं आपके ट्रांजैक्शंस और घटनाओं को बोलते हैं इवेंट्स, ठीक है। तो इवेंट्स की भी हो जाएगी आपके और ट्रांजैक्शन की भी हो जाएगी। तो क्या होता है लेखांकन, क्या होता है? संव्यवहारों और घटनाओं का, ठीक है, दोनों का recording. Next question, American Institute of Certified Public Accounts के खालिस्तान ने लेखांकन के कार्यों का उल्लेख किया। तो कौन से लेखांकन का जो आपके ये इंस्टीट्यूट है अमेरिका का, इसने लेखांकन के कार्यों का उल्लेख किया, तो किस में किया था इन्होंने, तो उसका नाम क्या है? तो उसको बोलते हैं लेखांकन सिद्धांत बोर्ड। क्या बोलते हैं? लेखांकन सिद्धांत बोर्ड, ठीक है। तो इसकी स्थापना वैसे कब हुई थी? 1970 में। कब हुई थी? 1970 में। और इसने चार नियम दिए थे आपके, कौन कौन से दिए थे लेखांकन के कार्य, कौन कौन से बताए थे इसने? एक तो आपके लेखांकन के कार्य, ये लेखांकन सिद्धांत बोर्ड ने आपके एक तो बताया था मेजरमेंट यानी कि मापांकन, एक बताया था फोरकास्टिंग, ठीक है। एक तो क्या बताया था मेजरमेंट, एक फोरकास्टिंग बताया था, मेजरमेंट यानी मापांकन, फोरकास्टिंग यानी पूर्वानुमान, एक बताया था आपके डिसीजन मेकिंग, क्या बताया था? डिसीजन मेकिंग यानी कि निर्णयन, और एक बताया था कंट्रोलिंग। तो ये आपके चार कार्य क्षेत्र बताए थे लेखांकन के, किसने? सिद्धांत बोर्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरा लेखा प्रणाली इनमें से किसने दी थी? तो बताइए दोहरा लेखा प्रणाली इनमें से किसने दी थी, बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। दोहरा लेखा जो आपके डबल एंट्री सिस्टम है वो किसने दी थी? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लुकास पेसियोली ने। किसने दी थी? आपके लुकास पेसियोली ने। अब आप जो आपके दोहरा लेखा प्रणाली इसके बारे में बताएंगे कि ये एक व्यापारिक कौन सी होती है, यह आपके होती है एक तो बिजनेस, कौन सी बिजनेस लेखा प्रणाली होती है, ठीक है। एक ये किस पर आधारित होती है? एक्रुअल पर। किस पर होती है? एक्रुअल यानी कि उपार्जन पर आधारित होती है। इसको साइंटिफिक भी कहते हैं, क्या बोलते हैं? साइंटिफिक प्रणाली भी कहते हैं, ठीक है। एक ये आपका कंप्लीट लेखा होता है, कैसा होता है?
फुल अकाउंटिंग सिस्टम होता है ये, ठीक है। ये एक तो व्यापारिक लेखा प्रणाली होती है, उपार्जन पर आधारित होती है, वैज्ञानिक प्रणाली होती है और फुल यानी कि पूर्ण व्यापार, पूर्ण लेखा होता है, ठीक है। कहाँ से आई थी ये? आपके इटली से आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय विवरण किसका भाग है? तो बताइए जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है वो किसके भाग है? जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए वित्तीय विवरण किसका भाग है। तो ये आपके मैंने आपको बताया लेखांकन के किसके भाग है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसके भाग है? वित्तीय विवरण के, ठीक है। वित्तीय वित्तीय विवरण किसका भाग है? अकाउंटिंग के, ठीक है। और आपकी ये पुस्तपालन होती है, पुस्तपालन किसका भाग होती है? ये लेखांकन के, किसका होती है? लेखांकन, ठीक है। लेखांकन का भाग कौन होता है? आपके पुस्तपालन होती है, ठीक है। और यह आपका वित्तीय विवरण किसका भाग होता है? लेखांकन का, ठीक है। क्या हो जाएगा? A option correct. Next question, वित्तीय विवरणों में विचार नहीं किया जाता। तो जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उनमें किस चीज का व्यवहार विचार नहीं किया जाता? आपके मौद्रिक तौर पर व्यक्त संपत्तियों का किया जाता है, मौद्रिक तौर पर व्यक्त दायित्वों का किया जाता है, गैर मौद्रिक तौर पर व्यक्त संपत्तियों का किया जाता है, लेकिन गैर मौद्रिक तौर पर संपत्तियों और दायित्वों का नहीं किया जाता, ठीक है। तो, तो क्या हो जाएगा इसमें? आपके डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? गैर मौद्रिक तौर पर, यानी कि जो आपके नॉन मॉनेटरी टर्म्स होते हैं उनको, उनकी ना तो एसेट्स लेते हैं और ना ही लाइबिलिटीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक संव्यवहार नहीं है, यानी कि कौन सा एक ट्रांजैक्शन नहीं है? बताइए कौन सा है जो इनमें से ट्रांजैक्शन नहीं है। हजार रुपए का नगद खरीदा खरीदा गया माल है, दो हजार छह माह का वेतन का भुगतान ये भी कहलाता है। दस लाख रुपए की भूमि का खरीदते हैं तो वो भी, तो आपके खरीदा गया माल, ठीक है, वेतन का अगर आपने भुगतान किया है तो वो पेमेंट भी आपके किस में आएगा? ट्रांजैक्शन में आएगा। भूमि का क्रय करते हैं तो उसमें भी आपके ट्रांजैक्शन में आएगा, ठीक है। जॉब से कर्मचारी को हटाया गया तो ये नहीं आता आपके ट्रांजैक्शन में, तो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑफिस किराए के लिए पाँच हजार रुपये दिए, ठीक है, तो ऑफिस का किराया लेने किराए के लिए पाँच पाँच हजार रुपये दिए, तो यह क्या कहलाएगा? एक बताइए क्या कहलाएगा? ये आपकी घटना कहलाएगी, लेन देन कहलाएगा। क्या कहलाएगा ये? लेन देन, ठीक है, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन। क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन लेखांकन का महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट क्या है बताइए? सबसे वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट ऑफ अकाउंटिंग, तो क्या होता है बताइए? रिकॉर्डों को बनाए रखना होता है, वित्तीय स्थिति का दिग्दर्शन करना, विभिन्न ग्रुपों एवं उपयोगकर्ताओं को सूचनाएं उपलब्ध कराना। तो आपके रिकॉर्ड भी, रिकॉर्ड यानी कि अभिलेखन भी करते हैं, ठीक है, आपके वित्तीय स्थिति का दिग्दर्शन भी करते हैं, विभिन्न ग्रुपों और उपयोगकर्ताओं को सूचनाएं भी उपलब्ध कराते हैं। तो क्या हो जाएगा आपके उपरोक्त सभी, क्या हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो आंसर क्या हो जाएगा, तीनों ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन का उद्देश्य है, लेखांकन का उद्देश्य क्या है बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर है। लेखांकन का ऑब्जेक्ट क्या है, इनमें से, इनमें से बताना है आपको कौन सा है लेखांकन का ऑब्जेक्ट। जल्दी बताइए क्या है लेखांकन का ऑब्जेक्ट, जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए लेखांकन का ऑब्जेक्ट क्या है। विवेकशील अथवा ठोस निर्णय लेने वाले व्यक्तियों की सूचना आवश्यकताओं को पूरा करना। तो यही है, मैंने अभी आपको बताया कि सूचना आवश्यकताओं को पूर्ण करना, क्या मतलब उपयोगकर्ता होते हैं या ग्रुप होते हैं उनको सूचनाएं उपलब्ध कराना, यह आपके अकाउंटिंग का वर्क होता है। ठीक है, मैंने आपको, मैं बता देता हूँ जैसे आपके क्या क्या होता है, लेखांकन के क्या क्या उद्देश्य होता है। अभिलेखन करना होता है, ठीक है, किसी भी बिजनेस की लाभ हानि का निर्धारण करना होता है, उसका प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाना पड़ता है, ठीक है, और उसमें आपके लाभ हानि दर्शानी पड़ती है, लाभ स्थिति दिखानी पड़ती है, ठीक है, उसका परिणाम देना पड़ता है, ठीक है, और एक आपके जो व्यवसाय की जो वित्तीय स्थिति है उसका भी निर्धारण करना पड़ता है। और एक इसके मैं चार काम इसके इंपॉर्टेंट है, पहला अभिलेखन करना, लाभ हानि का निर्धारण, तीसरा वित्तीय स्थिति का निर्धारण, और चौथा है आपके उपयोगकर्ताओं को निर्णय के लिए सूचनाओं का संवहन। चार ये आपके लेखांकन के वर्क है। तो ये पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय स्थिति प्रदर्शित की जाती है, तो जो आपके फाइनेंशियल पोजीशन है वो प्रदर्शित की जाती है, तो किसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है बताइए। तो ये किसके द्वारा की जाती है, बैलेंस शीट के द्वारा। किसके द्वारा, बैलेंस शीट के द्वारा, ठीक है, बैलेंस शीट के द्वारा। और किस तरीके से की जाती है वित्तीय स्थिति प्रदर्शित आपके किस किस तरीके से कर सकते हैं अपन बैलेंस शीट में जो आपके वित्तीय स्थिति है उसको किस तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप इकोनॉमिक तरीके से कर सकते हैं, आर्थिक तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। एक आप फाइनेंशियल तरीके से कर सकते हैं, यानी कि आप वित्तीय स्थिति से कर सकते हैं, ठीक है। एक आप सोलवेंसी से कर सकते हैं, सोलवेंसी मतलब कि आपके शोधन क्षमता से कर सकते हैं। एक आप नेटवर्थ से कर सकते हैं, किससे कर सकते हैं, नेटवर्थ यानी कि शुद्ध सामर्थ्य से। तो ये आपके चार हैं, इकोनॉमिकल, ठीक है, फाइनेंशियल, सोलवेंसी और नेटवर्थ, यानी कि आर्थिक स्थिति, वित्तीय स्थिति, शोधन क्षमता और शुद्ध सामर्थ्य। इन चार तरीकों से आप बैलेंस शीट के द्वारा वित्तीय स्थिति को प्रदर्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय स्थिति विवरण को निम्न नाम से भी जाना जाता है।
जो आपके फाइनेंशियल पोजीशन का जो स्टेटमेंट है उसको आप किस नाम से भी जानते हैं? तो बताइए किस नाम से जानते हैं? तो इसको जानते हैं आर्थिक चिट्ठा, यानी कि बैलेंस शीट से। किस नाम से जानते हैं? बैलेंस शीट के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोधन स्थिति प्रकट करती है। तो जो आपके शोधन स्थिति होती है, मैंने आपको बताई शोधन स्थिति का क्या बोला था मैंने आपको इंग्लिश में, सोलवेंसी। तो ये आपकी क्या प्रकट करती है, किससे प्रकट की जाती है? तो ये मैंने आपको बताया अभी, बैलेंस शीट से। किससे की जाती है? आर्थिक चिट्टे से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में सभी के लेख निम्न सभी लेखांकन के कार्य है, तो सिवाय, तो किसके सिवाय लेखांकन के कार्य हैं? तो इनमें से आपके निर्णय लिया जाता है, यानी कि निर्धारण किया जाता है, परिमापांकन भी किया जाता है, पूर्वानुमान भी किया जाता है। तो ये तीनों आपके लेखांकन के कार्य हैं। खतौनी यानी कि पोस्टिंग नहीं है, ठीक है, पोस्टिंग नहीं है, या आपकी खतौनी नहीं की जाती है, अकाउंट्स की जो खातों की खतौनी की जाती है या आपके लीजर में की जाती है। किसमें की जाती है? लीजर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन के कार्य बताए गए हैं। तो लेखांकन के कार्य इनमें से कौन कौन से हैं बताइए। अकाउंटिंग के कार्य किस किसने बताए थे? तो मैंने आपको बताया एपीबी ने। किसने बताया था? एपीबी ने। कब बताया? 1970 में, ठीक है। लेखांकन के कार्य कौन कौन से बताए थे मैंने आपको बता, बताया अभी आपको। एक तो मेजरमेंट होता है, एक फोरकास्टिंग होता है, एक डिसीजन मेकिंग, एक कंट्रोलिंग, ठीक है। मेजरमेंट मतलब कि आपके मापांकन, फोरकास्टिंग पूर्वानुमान और डिसीजन मेकिंग आपके, ठीक है, निर्णय लेना और कंट्रोलिंग यानी नियंत्रण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन के मौलिक कार्य। तो लोग लेखांकन के मौलिक कार्य कौन से बताइए, जल्दी बताइए लेखांकन के मौलिक कार्य कौन से हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। लेखांकन का जो मौलिक का मतलब होता है कि जो आपके मेन इंपॉर्टेंट वर्क होता है ना, बेसिक फंक्शन, तो वो कौन सा है आपके? अभिलेखन। कौन सा है? अभिलेखन। तो क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभिलेखन को इंग्लिश में बोलते हैं रिकॉर्डिंग, ठीक है। रिकॉर्डिंग कहाँ की जाती है? जर्नल सहायक बुक बनाई जाती है इसके द्वारा, ठीक है। वर्गीकरण में आपके क्या बनाई जाती है? खाता बही। वर्गीकरण में क्या बनाई जाती है? खाता बही। क्या बनाई जाती है? खाता बही। और आपके संक्षिप्त संक्षिप्तीकरण है, इसमें आपके क्या बनाए जाते हैं? वित्तीय विवरण। क्या बनाए जाते हैं? वित्तीय विवरण, ठीक है। और आपके निर्वचन में क्या बनाई जाएगी? पुस्तपालन। क्या बनाई जाएगी? पुस्तपालन। वर्गी वर्गीकरण को क्या कहेंगे आप? क्लासीफाइंग, ठीक है। संक्षिप्तीकरण को आप समराइजिंग कहेंगे और आपके निर्वचन को इंटरप्रेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक लेखांकन का उपक्षेत्र है? तो इनमें से आपके लेखांकन का सब फील्ड कौन सा है? तो बताइए सब फील्ड कौन सा है इसमें से लेखांकन का?
उपक्षेत्र नहीं है, सॉरी नहीं है, इसमें नहीं है बताना है आपको। प्रबंधीय लेखांकन होता है, लागत लेखांकन होता है, वित्तीय लेखांकन होता है, पुस्तपालन नहीं है। पुस्तपालन लेखांकन का क्या है, ये भाग है, ठीक है, सब फील्ड नहीं है, ये भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्य वृद्धि से संबंधित समस्याओं का निवारण कौन करता है? जब आपके मूल्य वृद्धि होती है, ठीक है, तो उनकी जो समस्या होती है उसका निवारण कौन करता है? तो ये आपके कौन सी लेखांकन करेगी? मुद्रास्फीति लेखांकन। कौन सी करेगी? इन्फ्लेशन अकाउंटिंग, ठीक है, कौन सी करेगी? इन्फ्लेशन अकाउंटिंग। अभी कितने तरीके की होती है आपके, एक तो ह्यूमन रिसोर्स होती है, ठीक है, एक आपके मैं मॉनिटरिंग होती है, ठीक है, कौन कौन सी होती है, मैनेजमेंट होती है आपके, एक आपके कॉस्टिंग होती है, एक फाइनेंसिंग होती है, ठीक है, एक एक आपके एसआर होती है, ठीक है। तो आपके एचआर, ठीक है, एसआर, एक आपके मैनेजमेंट, एक कॉस्टिंग, एक फाइनेंशियल। तो ये आपके किसके तरीके हो गए आपके अकाउंटिंग के। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय विवरणों का निर्माण किया जाता है। तो वित्तीय विवरण होता है उनका निर्माण किस तरीके से किया जाता है, किसमें किया जाता है? वित्तीय लेखांकन में। किसमें किया जाता है? वित्तीय लेखांकन में आपके वित्तीय विवरण यानी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बाह्य उपयोगकर्ता का उदाहरण है। तो एक्सटर्नल यूजर का उदाहरण इनमें से कौन सा है, जल्दी बताइए। एक्सटर्नल यूजर है आपके सरकार, कौन सा है एक्सटर्नल यूजर, कौन सा है? सरकार। स्वामी, मैनेजमेंट और ऑफिशियल वर्ग, तो ये ये कर्मचारी वर्ग नहीं है, यहाँ पे ऑफिशियल क्लास है, तो ये आपके किस में आते हैं? इंटरनल में। किस में आते हैं? इंटरनल, ठीक है, इंटरनल यूजर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आंतरिक उपयोगकर्ताओं का एक उदाहरण है। तो आंतरिक यानी कि आपके इंटरनल यूजर कौन से हैं इनमें से, तो इंटरनल कौन से हैं बताइए इनमें से। इन सरकार आपके बाह्य है, ठीक है, विनियोजक आपके बाह्य है और लेनदार भी आपके बाह्य है, तो ये कौन से हो गए आपके एक्सटर्नल, ठीक है, और इंटरनल यानी कि कर्मचारी कैसा हो गया आपके इंटरनल, कैसा हो गया इंटरनल, तो आपके क्या हो जाएगा ये D option correct. Next question, पुस्तपालन मुख्यतः संबंधित होता है। तो जो आपके पुस्तपालन होता है, बुक कीपिंग होती है, ठीक है, तो आपके बुक कीपिंग किससे संबंधित होती है? Book keeping is mainly concerned with, तो ये किसके संबंधित होती है आपके बुक कीपिंग, बताइए किससे होती है? तो बुक कीपिंग में आपके रिकॉर्डिंग होती है, ठीक है, वित्तीय डाटा होता है ना, उसका अभिलेखन किया जाता है। क्या किया जाता है? अभिलेखन, ठीक है, वर्गीकरण नहीं किया जाता, संक्षिप्तकरण भी नहीं किया जाता, क्योंकि वर्गीकरण और संक्षिप्तकरण ये दोनों आपके किसमें किया जाता है? अकाउंटिंग में। तो अभिलेखन रिकॉर्डिंग किसमें की जाती है? आपके बुक कीपिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरा लेखा पुस्तपालन प्रणाली निम्न में से जो डबल एंट्री सिस्टम है वो आपकी कौन सी शताब्दी में विकसित हुई है? तो बताइए।
बताइए कौन सी में हुई है? ये हुई है आपके पंद्रहवीं शताब्दी में। कहाँ से आई थी? इटली से। कहाँ से? इटली से। इनके जनक का नाम क्या था? लुकास पैसियोली। ठीक है, ये आपके पूर्ण लेखा पद्धति भी कहलाती है, दोहरा लेखा वाली क्या कहलाती है? पूर्ण लेखा। ठीक है, इसको व्यापारिक लेखा प्रणाली भी कहते हैं, इसको वैज्ञानिक भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इन चारों ऑप्शनों में से बताना है आपको कौन सा कथन सही नहीं है। बताइए कौन सा कथन सही नहीं है। पुस्तपालन का कार्य विश्लेषणात्मक प्रकृति का है, तो यही आपके क्या हो जाएगा, विश्लेषणात्मक प्रकृति का नहीं होता, क्योंकि विश्लेषणात्मक प्रकृति का जो काम होता है ना, ये आपके लेखांकन का होता है। किसका होता है? लेखांकन का। ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन ही आपके गलत हो जाएगा। ठीक है, व्यापारिक लेन देनों का अभिलेखन करने हेतु पुस्तपालन कला में विज्ञान दोनों है, सही बात है। लेन देन निश्चित पुस्तकों के समूह में अभिलेखित किए जाते हैं, ये भी सही है। पुस्तपालन लेखा पुस्तकों में पुस्तकों में अभिलेखन करने से, ये भी सही है। ठीक है, तो आपके क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आपके विश्लेषण क्या होता है आपके अंकेक्षण, वो सॉरी अकाउंटिंग यानी कि लेखांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तपालन का कार्य क्या? पुस्तपालन का कार्य जहां समाप्त होता है वहां से लेखांकन का कार्य प्रारंभ हो जाता है। क्या बुक कीपिंग है आपके, बुक कीपिंग जहाँ पे समाप्त होती है वहां पे आपके क्या हो जाता है, accountancy स्टार्ट हो जाती है। क्या हो जाती है? Accountancy. ठीक है, और जहाँ पे accountancy समाप्त होती है वहां पे क्या स्टार्ट हो जाता है आपके ऑडिटिंग। क्या हो जाती है? ऑडिटिंग। ठीक है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, तो क्या हो जाएगा, अंकेक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अभी तक अगर आपने 5G Track Solution को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए करो। व्यापार के स्वामी द्वारा व्यापार में लगाया गया धन क्या कहलाएगा? बताइए। जो व्यापार का स्वामी है उसके द्वारा व्यापार में लगाया गया धन क्या कहलाता है आपके? पूंजी। क्या कहलाता है? पूंजी। ठीक है, जिसको कैपिटल बोलते हैं, माल को गुड्स बोलते हैं और संपत्ति को एसेट्स, दायित्व को लायबिलिटीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तपालन का क्या अर्थ है? बताइए जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पुस्तपालन का क्या अर्थ है। तो ये प्रारंभिक पुस्तकों में लेखे करना, लेखे मतलब कि रिकॉर्डिंग। ठीक है, इंग्लिश पढ़ना जरूरी है, तो क्या आएगा? रिकॉर्डिंग। ठीक है, क्या आएगा? प्रारंभिक पुस्तकों में लेखे करना क्या कहलाएगा? रिकॉर्डिंग। लाभ हानि खाता तैयार करना, शुद्ध लाभ की गणना करना, ये सब किस में आएगा? आपके लेखांकन के उद्देश्य में। किस में आएगा? लेखांकन के उद्देश्य। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लेखांकन समीकरण है? तो लेखांकन समीकरण किस में है, कौन सा है बताइए, कौन सा है लेखांकन समीकरण? तो आपके लेखांकन समीकरण कौन सा होता है? संपत्ति क्या होता है? संपत्ति बराबर दायित्व दायित्व प्लस पूंजी। क्या होता है? संपत्ति बराबर दायित्व प्लस पूंजी, ठीक है। अगर आप आपके पूंजी को एक साइड रखेंगे तो आपके संपत्ति में से दायित्व घटा देंगे तो क्या हो जाएगा आपके बी ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक लेखा प्रणाली का जनक किसको माना गया है? तो ये आपके लुकास पेसियोली को। किसको माना है? लुकास पेसियोली को। और पंद्रहवीं शताब्दी ने इन्होंने दोहरा लेखा पद्धति का दिया था। और इटली, ठीक है, इटली देश से दोहरा लेखा पद्धति आपके डबल एंट्री सिस्टम स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक युग में क्या, आधुनिक युग में जो लेखांकन है उसको जाना जाता है, तो आधुनिक युग में आपके लेखांकन को किस तरीके से जाना जाता है बताइए, किस तरीके से जाना जाता है? मौद्रिक इकाइयों में व्यक्त किए जाने वाले व्यवहारों को लेखन, वर्गीकरण और संक्षिप्तकरण। सही है ये बात तीनों, ये अकाउंटिंग की बात हो रही है, यह ध्यान रखना। व्यवसाय की भाषा के रूप में भी जाना जाता है, व्यावसायिक सूचनाओं के स्रोत के रूप में भी जाना जाता है। तो उपयुक्त सभी में रूपों में क्या जाएगा? डी ऑप्शन आपके सही, ठीक है। रिकॉर्डों के आपके लेखन, वर्गीकरण, संक्षिप्तीकरण, व्यवसाय की भाषा के रूप में, व्यवसाय की सूचनाओं के स्रोतों के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तपालन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आपके सामने पुस्तपालन का मुख्य उद्देश्य क्या है जल्दी बताइए। मेन ऑब्जेक्ट आपके पुस्तपालन का क्या है? तो रिकॉर्डिंग, व्यावसायिक लेन देनों के सही एवं पूर्ण अभिलेख रखना, ये क्या कहलाएगा आपके, क्या कहलाएगा? व्यावसायिक लेन देनों का पूर्ण एवं सही अभिलेख रखना आपके बुक कीपिंग का मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वि अवधारणा, द्वि अवधारणा, द्विपक्ष अवधारणा पर आधारित व्यवहारों के लेखा करने की प्रणाली क्या कहलाती है? जो द्विपक्ष अवधारणा पे चलते हैं आपके, किस पे चलते हैं? द्विपक्ष अवधारणा पर आधारित व्यवहारों को आप किस लेखों की किस प्रणाली को क्या कहेंगे? तो ये द्विपक्ष अवधारणा का मतलब है ड्यूल एस्पेक्ट। क्या कहते हैं इसको इंग्लिश में? Dual aspect concept. क्या? ड्यूल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि आपके ये किस पर निर्भर रहती है? आपके डबल लेखा प्रणाली पर, यानी कि किस पर होती है ये? डबल एंट्री सिस्टम पे। किस पे होती है? डबल एंट्री सिस्टम पर। तो ये इस पे होती है आपके, ठीक है, डबल दोहरा लेखा प्रणाली पर। ये आपके इटली से आई थी, पता है आपको, ठीक है। इसको पूर्ण लेखा भी कहते हैं, ठीक है, ये भी आपको पता है। ये एक वैज्ञानिक पद्धति है, ठीक है, ये भी आपको पता है। और ये आपके उपार्जन पर आधारित है, किस पे है? एक्रुअल पर, ये भी आपको पता है, ठीक है। व्यापारिक पद्धति भी कहते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन प्रक्रिया में शामिल नहीं है। तो जो अकाउंटिंग प्रक्रिया है उसमें क्या शामिल नहीं होता? अभिलेखन होता है, वर्गीकरण होता है, सारांशीकरण भी होता है, सरलीकरण नहीं होता, ठीक है। क्या हो जाएगा? C option correct. Next question, निम्न में से कौन सा व्यापारिक सौदा नहीं है? तो इनमें से कौन सा जो बिजनेस बिजनेस का ट्रेडिंग का आपका सौदा नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं है आपको ये बताना है। व्यापारी के लिए दस हज़ार का फर्नीचर खरीदना, व्यापार के लिए दस हज़ार का फर्नीचर खरीदना सही है, ये सौदा है। कर्मचारियों का वेतन का छः हज़ार रुपये भुगतान करना, ये भी है आपके, ठीक है। लड़के की फीस का पाँच हज़ार रुपये अपने व्यक्तिगत बैंक से खाते का भुगतान करना, तो ये आपके नहीं होगा, ठीक है। व्यक्तिगत बैंक से खाते का भुगतान करना पाँच हज़ार रुपये लड़के की फीस के लिए, ये आपके व्यापारिक सौदा नहीं होगा, क्योंकि व्यापार नहीं होता इसमें। ये भाई फीस भरेंगे तो आप व्यापार कहाँ से होगा, ठीक है। लड़के की फीस अगर दो हज़ार रुपये व्यापार से भुगतान किया तो ये तो सही है, ठीक है। क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन की दोहरा दोहरा लेखा प्रणाली का आरंभ कहाँ से हुआ था? तो ये आपके मैंने आपको बतलाया, इटली से, लुकास पैसियोली जनक, ठीक है। तो दोस्तों आपने अगर अभी तक 5G track solution को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, और वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। और ज़्यादा अगर आप पहली बार आए हैं 5G track solution पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि अगर आपके सामने कोई नई वीडियो आएगी तो उसमें आपको कहना नई वीडियो का आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई ये वीडियो उसके लिए है और उस चीज़ के लिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से कौन सा लेखांकन सिद्धांत स्वामी एवं प्रबंध की अंतर को प्रदर्शित करता है? तो ये अब ये आपके बता रहा है कि स्वामी और प्रबंध आपके व्यापार है उसको अंतर यानी कि उनको अलग करता है, तो कौन सा सिद्धांत करता है ये बताना आपको, कौन सा सिद्धांत करेगा बताइए। तो ये आपके होगा व्यावसायिक अस्तित्व का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत होगा? व्यावसायिक अस्तित्व का सिद्धांत, जिसको हम क्या बोलते हैं, बिजनेस एंटिटी। इसमें वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है एंटिटी का सिद्धांत। किसका? अस्तित्व का सिद्धांत, या आपके कह सकते हैं आप सत्ता का सिद्धांत, ठीक है, सत्ता की अवधारणा कह सकते हैं आप, ठीक है। इसको क्या बोल सकते हैं आप, सत्ता की अवधारणा भी बोल सकते हैं आप इसको। इसको आप पृथक अस्तित्व की अवधारणा भी बोल सकते हैं आप इसको, व्यवसाय अस्तित्व बोल सकते हैं, ठीक है। क्या होता है इसमें, स्वामी का अस्तित्व व्यापार से अलग होता है, इनके लेखे भी आपके अलग बनाए जाते हैं, ठीक है। इसमें स्वामी को क्या माना जाता है, लेनदार। क्या माना जाता है, लेनदार माना जाता है। और इसमें आपके जो स्वामी की पूंजी होती है उसको बैलेंस शीट में क्या बनाया जा, क्या किस रूप में मानी जाती है, उसको बैलेंस शीट में दायित्व के रूप में मानी जाती है। किस रूप में मानी जाती है, दायित्व के रूप में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, संस्था के स्वामी द्वारा किया गया आहरण पर ब्याज किस अवधारणा पर है? तो वेरी इंपॉर्टेंट बात है, आहरण पर ब्याज किस अवधारणा में लेते हैं? तो ये अभी मैंने आपको बताई कौन सी सत्ता की अवधारणा या पृथक अस्तित्व की अवधारणा, कौन सी सत्ता की अवधारणा या पृथक अस्तित्व की अवधारणा। तो क्या हो जाएगा आपके सी ऑप्शन करेक्ट। क्या क्या बताया था मैंने इसमें आपको? स्वामी का अस्तित्व व्यापार से अलग होता है, ठीक है, स्वामी अलग होता है आपके और व्यापार अलग होता है, ठीक है, दोनों का अलग माना जाता है। दोनों के आपके जो लेखा पुस्तकें भी अलग बनती है, ठीक है, संपत्ति की अलग बनती है, दायित्व की अलग बनती है, खर्चे की भी अलग बनती है, ठीक है। स्वामी को इसमें क्या माना जाता है? लेनदार। क्या माना जाता है? लेनदार माना जाता है, ठीक है। स्वामी की जो पूंजी होती है उसको बैलेंस शीट में क्या बनाया जाता, क्या माना जाता है? दायित्व के रूप में दिखाते हैं, ठीक है। और आपके आहरण पर ब्याज इसमें किसमें वसूला जाता है? आपके इसी में वसूला जाता है, सत्ता की अवधारणा में, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? सत्ता की अवधारणा, मतलब concept of a business entity. Next question, स्वामी एवं व्यवसाय के मध्य व्यवहारों को अभिलिखित किया जाता है। तो स्वामी और व्यवसाय दोनों के लिए किस में दिखाया जाएगा आपके? स्वामी और व्यवसाय के लिए, तो किसमें ये आपके व्यवसाय के अस्तित्व के अनुसार, तो ये हो गया आपके बिजनेस एंटिटी, किसमें? बिजनेस एंटिटी, ठीक है। तो ये अवधारणा में माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, व्यावसायिक इकाई उस व्यक्ति से जो पूंजी की आपूर्ति करता है से पृथक एवं भिन्न है, तो निर्भर किस पे होगी ये? तो मैंने आपको बताया अभी किस पे रहेगी ये आपके व्यवसाय के अगर व्यक्ति और पूंजी की आपूर्ति उससे अलग होएगी तो ये आपके सत्ता की अवधारणा पे ही रहेगी, ठीक है। देखो क्वेश्चन किसी भी तरीके से बन सकता है, ठीक है, किस, किसी भी तरीके से बन सकता है क्वेश्चन। तो ये आपके एक होती है मुद्रा मापन अवधारणा, ठीक है। तो मुद्रा मापन अवधारणा होता है, इसमें केवल मौद्रिक व्यवहारों की ही गिनती की जाती है। चालू उद्यम होता है आपके, इसमें आपके जो व्यय होता है, एक तो व्यय होता है, ठीक है, आपके एक संपत्ति है, ठीक है, एक आपके दायित्व है, इन तीनों की डेफिनेशन या परिभाषा इनको किसमें समझाया गया आपको? चालू उद्यम, गोइंग कंसर्न बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? गोइंग कंसर्न, ठीक है, गोइंग कंसर्न कंसेप्ट। क्या क्या इसमें किस किस की अवधारणा दी गई है आपके, जो आपके व्यय की, पूंजीगत व्यय की, आयगत व्यय की, ठीक है, संपत्ति की यानी कि स्थायी संपत्ति है कि चालू संपत्ति है, दायित्व की यानी कि लॉन्ग टर्म है कि आपके शॉर्ट टर्म है, ठीक है, ये आपके किस में आता है? गोइंग कंसर्न कंसेप्ट में। और इसमें गोइंग कंसर्न कंसेप्ट में और क्या होता है, जो आपका बिजनेस होता है वो फ्यूचर तक चलता रहेगा, ठीक है, इसको कोई जल्दी समाप्त नहीं होगा, ये लॉन्ग टर्म होता है, ठीक है। और जो स्थायी संपत्ति होती है उसको बैलेंस शीट, बैलेंस शीट होती है ना आपके चालू उद्यम में क्या दिखाया जाता है कि जो आपके बैलेंस शीट होती है ना उसमें ऐतिहासिक कीमतों पर, किस पर? ऐतिहासिक कीमतों पर दिखाया जाता है। किस पर दिखाया जाता है? ऐतिहासिक कीमतों पर।
ड्यूल एस्पेक्ट आपको मैंने दिखा दिया। ड्यूल एस्पेक्ट वही होती है कि या तो आप ड्यूल एस्पेक्ट कह दो या डबल एंट्री कंसेप्ट कह दो। इटली देश से आई है, लुकास पेसियोलो ने इनको आपको जन्म दिया था पंद्रहवीं शताब्दी में। इसमें समान डेबिट और समान क्रेडिट का नियम लगता है, ठीक है। लेखांकन समीकरण का आपके जो निर्माण है इसी में होता है डबल एंट्री कंसेप्ट में, ठीक है। क्या लेखांकन समीकरण क्या होती है आपके दायित्व और पूंजी को मिलाकर क्या मिलता है आपके संपत्ति बनती है, ठीक है। और लेखांकन समीकरण किस पर आधारित होती है आपके आर्थिक चिट्ठे पर, किस पर होती है आर्थिक चिट्ठे पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यवसाय और मालिक के बीच लेन देन का रिकॉर्ड। क्या व्यवसाय और मालिक के बीच लेन देन का रिकॉर्ड अवधारणा का पालन करते हुए रिकॉर्ड किए जाते हैं? तो किसमें किए जाते हैं व्यवसाय और मालिक के बीच? जल्द अभी मैंने आपको बताया किसमें होता है, सत्ता की अवधारणा में। किसमें होता है सत्ता की अवधारणा में, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको बिजनेस एंटिटी या आपके एंटिटी वाली, ठीक है। स्वामी अलग होता है इसमें, व्यापार अलग होता है, दोनों की पुस्तक जो आपके लेखा पुस्तकें भी अलग अलग होती है। स्वामी को लेनदार माना जाता है और इसमें बैलेंस शीट में आपके स्वामी के पूंजी को दायित्व माना जाता है, ठीक है। निजी व्यय होता है उसको व्यापारिक व्यय नहीं माना जाता, ठीक है। आहरण पर ब्याज भी लेना पड़ता है, ठीक है। कालबद्ध एक होती है आपके ये कालबद्धता। कालबद्धता जो आपके कालबद्धता को बोलते हैं इंग्लिश में आपके पीरियडोसिटी, ठीक है। तो पीरियडोसिटी जो कंसेप्ट है इसको सावधिक भी बोलते हैं या कालबद्धता भी बोलते हैं। इसमें होता है कि जो आपके व्यवसाय होता है, जो उसका अनंत जीवन काल है उसमें से उसको अंतरालों पर बांट देते हैं। क्या एक फिक्स अंतराल में बांट देते हैं, जैसे कि एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ठीक है। तो वित्तीय वर्ष आपके एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक रहता है और कैलेंडर वर्ष आपके एक जनवरी से एक दिसंबर तक रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं कि जो आपके खाते होते हैं ना, अंतिम खाते हैं, उनको एक निश्चित अवधि के लिए तैयार करते हैं। किससे, किस अवधि के लिए करते हैं? निश्चित अवधि के लिए, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट बात है। और आपके एक होती है विवेक। ये जो विवेक कंसेप्ट है, क्या बोलते हैं इसको? विवेक कंसेप्ट। क्या बोलते हैं इसको? विवेक का जो कंसेप्ट है आपके, विवेक की जो अवधारणा है, इसको आपके संकुचन की अवधारणा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? संकुचन की अवधारणा भी कहते हैं, ठीक है। इसको आपके परंपरागत अवधारणा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? परंपरागत अवधारणा भी कहते हैं, ठीक है। इसको आपके रूढ़िवादी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इसको आपके रूढ़िवादी भी कहते हैं, ठीक है। रूढ़िवादी अवधारणा भी कहते हैं। इसको आपके एक दूरदर्शिता अवधारणा भी कहते हैं। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, दूरदर्शिता अवधारणा, ठीक है। क्या क्या कहेंगे? विवेक, विवेक की अवधारणा, संकुचन अवधारणा, परंपरागत अवधारणा, रूढ़िवादिता, दूरदर्शिता और अनुदारवादिता। ये भी एक याद कर लो, इसके इतने सारे नाम है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में कैसा भी आ सकता है। तो ये अब क्या होती है इसमें, इसमें क्या होता है ना, आपके जो लाभ होते हैं ना, विवेक की अवधारणा में आपके लाभों पर ध्यान नहीं दिया जाता, केवल हानियों का वर्तमान में लेखा किया जाता है, ठीक है। अब भाई ऐसे करेंगे तो आप क्या करोगे कि खर्चे तो ज़्यादा दिखाओगे, ठीक है। विवेक की अवधारणा में क्या करोगे आप, खर्चे तो आप ज़्यादा दिखाएंगे, ठीक है, तो आपकी आय कम होगी, ठीक है। खर्चे ज़्यादा दिखाओगे तो आपकी आय कम होगी, ठीक है। संपत्तियों को आप कम मूल्य पर दिखाओगे, ठीक है, संपत्तियों का मूल्य क्या रहेगा, कम, ठीक है, संपत्तियों का मूल्य क्या रहेगा, कम मूल्य पर दिखाएंगे तो आपके दायित्व बढ़ जाएंगे, ठीक है, दायित्व का बढ़ाया जाएगा। तो अब इन चीज़ों का क्या इफेक्ट पड़ता है, इनका ये इफेक्ट पड़ता है कि आपका लाभ कम होगा। क्या होगा, लाभ कम होगा। अगर लाभ कम होगा तो आपको टैक्स कम देना पड़ेगा, ठीक है। टैक्स कम होगा तो आपके गुप्त संचयों का निर्माण होगा, ठीक है। क्या होगा, गुप्त संचयों का निर्माण। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, गुप्त संचयों का निर्माण किसमें होता है, आपके विवेक की अवधारणा में। किसमें होता है, विवेक की अवधारणा में, ठीक है। इसमें डूबत आयोजन का निर्माण भी होता है, ठीक है। इसमें जो क्या होता है ना, व्यापार व्यापार करते हैं ना आपके, तो उसमें जो अंतिम स्ट्रोक का मूल्यांकन करते हैं ना, वो आपकी लागत बाजार की कीमत पर करते हैं। किस पे करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, किस पे करते हैं, लागत बाजार, लागत या बाजार के जो बाजार मूल्य होता है उस पर आपके, पहले मैंने आपको बताया था कि आपके जो विवेक की जो कंसेप्ट है उसमें लाभ कम होता है, टैक्स भी कम देते हैं, तो गुप्त संचयों का निर्माण होता है। तो इसी पे इसी प्रकार इसमें देनदारों पर डूबत आयोजन का निर्माण होता है, ठीक है। और इसमें आपके जो व्यापार वर्ष के जो अंत में जो अंतिम स्ट्रोक का मूल्यांकन करते हैं ना, उसमें आपके लागत तथा बाजार मूल्य, बाजार मूल्य क्या कहते हैं, शुद्ध वसूल मूल्य भी कह सकते हैं। तो उन दोनों में से जो भी कम होगा ना उस पर किया जाता है, ठीक है। फिर आपके इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है इसका सुदीर्घ सुदीर्घ संस्थान। क्या क्या बोलेंगे इसको, सुदीर्घ संस्थान। क्या बोलते हैं, सुदीर्घ संस्थान। तो सुदीर्घ संस्थान को आपके एक और नाम है सुदीर्घ संस्थान का आपके चालू उद्यम। क्या कहते हैं इसको, चालू उद्यम। क्या बोलते हैं, चालू उद्यम, या चालू उद्यम बोल दो, या सतत संस्थान बोल दो, या गोइंग कंसर्न कंसेप्ट। तो मैंने इसमें आपको बताया ये अनंत निकट भविष्य में समाप्त नहीं होगा, लॉन्ग टर्म होता है, ठीक है। इसमें आर्थिक चिट्टे पर जो आपकी संपत्ति दिखाई जाती है वो ऐतिहासिक लागत में, जो आपका चालू उद्यम होता है गोइंग कंसर्न, इसमें ऐतिहासिक लागत पर दिखाए जाते हैं, ठीक है। इस पे दिखाए जाते हैं, जो आपकी संपत्ति और स्थायी संपत्ति होती है उनको ऐतिहासिक लागत पर दिखाई जाती है, ठीक है। और इसमें आपके किस किस का निर्माण होता है, आपके गोइंग कंसर्न में मैंने आपको बताया तीन चीजों का निर्माण होता है। किसका, एक तो व्यय का, ठीक है, व्यय के व्यय के वर्गीकरण होता है, पूंजीगत व्यय, आयगत व्यय। एक आपके संपत्ति का वर्गीकरण होता है इसमें, ठीक है, एक आपके दायित्व का वर्गीकरण होता है। तो ये आपको मैंने चार ऑप्शन समझा दिए, कालबद्धता, व्यवसाय सत्ता, विवेक और सुदृढ़। तो इसका ऑप्शन क्या था आपके, डिफरेंस दोनों में दिखाने वाला बिजनेस एंटिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न के अनुसार उपक्रम मालिक द्वारा किए गए पूंजी निवेश के लिए मालिक के प्रतिदाय होता है। तो बताइए किसके लिए प्रतिदाय होता है, बताइए किसके में आएगी? तो ये होगा आपके सत्ता की अवधारणा। तो सत्ता की अवधारणा के अनुसार उपक्रम मालिक द्वारा किए गए पूंजी का निवेश है वो मालिक के लिए प्रतिदायी होगा। किसके लिए होगा? मालिक के दिए, मालिक के लिए प्रतिदायी होगा। तो इसमें मालिक की जो पूंजी होती है उसको क्या माना जाता है? दायित्व। क्या माना जाता है? दायित्व होती है। वेरी इंपॉर्टेंट है, सत्ता की अवधारणा में मालिक की पूंजी को क्या माना जाता है? दायित्व। ठीक है, मुद्रा मापांकन अवधारणा होती है तो क्या हो जाएगा आपके ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मुद्रा मापांकन अवधारणा आपके किस पर आधारित होती है? केवल पूंजी पर। किस पर होती है मुद्रा मापांकन अवधारणा? केवल पूंजी पर होती है। ठीक है, केवल मौद्रिक व्यवहारों को ही लेखा किया जाता है। ठीक है, और उसी देश की मुद्रा में होने चाहिए जहां पर लेखा पुस्तकें आपके उनमें निर्माण हो रहा है। ठीक है, और केवल मौद्रिक व्यवहारों का ही लेखांकन किया जाता है। ठीक है, और जैसे एक बात बताए कि किसका नहीं किया जाता, मुद्रा मापांकन अवधारणा है ना, इसमें कुछ चीजें हैं जिनका मापांकन नहीं किया जाता। तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कौन कौन सी है। तो एक तो होती है इसमें आपके जैसे ग्राहक से माल का ऑर्डर प्राप्त होता है ना, इसको नहीं किया जाता। ठीक है, किसको नहीं किया जाता? ग्राहक से माल का ऑर्डर प्राप्त करना। ठीक है, एक नहीं किया जाता आपके व्यापारिक बट्टा, किसको नहीं कहता? ट्रेड जो डिस्काउंट होता है ना, इसको भी आपके मुद्रा मापांकन अवधारणा में नहीं लिया जाता। ठीक है, एक कर्मचारी को नौकरी से निकालना, इसको भी नहीं जाता था। एक कर्मचारी को संपत्ति के रूप में लेना, तो ये इसको भी नहीं लिया जाता। ठीक है, तो ये चार अवधारणा है, आप इनको ध्यान रखना। कौन कौन सी? ग्राहक का माल का ऑर्डर, ठीक है, तो इसको मैं ऑर्डर लिख देता हूँ। ग्राहक का जो माल का ऑर्डर है उसको नहीं लिया जाता। ठीक है, एक ट्रेड डिस्काउंट, किसको? ट्रेड डिस्काउंट को नहीं लिया जाता। एक नौकरी से जो आपके बर्खास्त किया जाता है, ठीक है, बर्खास्त का मतलब यानी कि डिसमिस किया जाता है, उसको भी नहीं लिया जाता। ठीक है, एक आपके कर्मचारी को अगर आप एम्प्लॉय को अगर आप एसेट मानते हैं, किसको? एम्प्लॉय को अगर आप एसेट मान रहे हैं तो उसको भी नहीं जाता। तो ये चारों चीजें इनको आपके मुद्रा मापांकन अवधारणा में नहीं ली जाती। नेक्स्ट नेक्स्ट आपके उपार्जन अवधारणा, कौन सी अवधारणा है इस ऑप्शन में? उपार्जन कौन सी है? उपार्जन अवधारणा, इसको बोलते हैं एक्रुअल कंसेप्ट। तो एक्रुअल होती है आपके कि जो इसके अकॉर्डिंग ये होता है कि जो आपके आय और व्यय है ना, उसको कब दर्ज करना है ये इससे पता चल जाता है कि आपके आय होती है ना, उसको कमाते ही दर्ज कर लेना चाहिए, चाहे वो प्राप्त हो या नहीं हो, चाहे उसमें टाइम लग जाए। तो ये होती है आपके, मतलब इसको बारह महीने ही आपके लेखा लेखा पुस्तकों में क्या किया जाता है, आपके लेखा पुस्तकें बनाई जाती है। ठीक है, तो इसमें उपार्जन का यही नियम होता है। ठीक है, इसमें आपके जो अदत्त और प्रदत्त होते हैं, ठीक है, आपके उपार्जित और अनुपार्जित होती है, उन सबकी लेखा प्रविष्टि आपकी किस में की जाती है? उपार्जन में।
आपके सुदीर्घ संस्थान मैंने आपको बताया गोइंग कंसर्न कंसेप्ट, मैंने आप में इसको क्या क्या बताया, लॉन्ग टर्म के लिए होता है। इसमें जो स्थायी संपत्ति होती है उनको आर्थिक चिट्ठे में ऐतिहासिक लागत पर दिखाते हैं, और जो ऐसे व्यापार जो निकट भविष्य में समाप्त होते हैं ना या होने वाले हैं, उनकी स्थायी संपत्तियों को बाजार मूल्य पर दिखाते हैं। और इसमें आपके व्यय, संपत्ति और दायित्व, इन तीनों का आपके क्या किया गया है वर्गीकरण, ठीक है। इसमें आपके बैलेंस शीट में अदत्त और पूर्वदत्त और उपार्जित और अनुपार्जित आय है, उनका समायोजन भी लिखा जाता है, ठीक है। तो आपको मैंने चारों समझा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है स्क्रीन पर, आप पढ़िए और आंसर दीजिए। मालिक व्यापार में लेनदार माना जाता है, तो मालिक है उसको व्यापार में लेनदार किस अवधारणा में माना जाता है आपके? मैंने आपको बताया सत्ता की अवधारणा में। किसमें माना जाता है? मालिक को व्यापार में क्या माना जाता है? लेनदार, सत्ता की अवधारणा में। और जो मालिक के इसमें इसका एक और नियम है, आपके आहरण पर ब्याज मांगते हैं। क्या? आहरण पर ब्याज, ठीक है, स्वामी को लेनदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी द्वारा लाई गई पूंजी, क्या स्वामी द्वारा लाई गई पूंजी का एक उदाहरण है? तो स्वामी द्वारा लाई गई पूंजी को क्या मानते हैं बताइए, क्या मानते हैं, किस चीज का है? या तो संपत्ति में वृद्धि होगी और दायित्व में वृद्धि। क्या? संपत्ति में वृद्धि और आपके दायित्व में वृद्धि, ठीक है। संपत्ति में संप, देखो संपत्ति में वृद्धि जब भी होगी जब आपके या, या तो पूंजी या दायित्व में वृद्धि होगी, ठीक है। क्या हो जाएगा? A option correct. Next question, लेखांकन की स्वत्व अवधारणा, क्या लेखांकन की स्वत्व अवधारणा लागू होती है? तो स्वत्व की अवधारणा किसमें होती है? स्वत्व का मतलब होता है एंटिटी, तो एंटिटी की किस पे होती है आपके? ये होती है जॉइंट स्टॉक कंपनी पर। किस पे होती है? जॉइंट स्टॉक कंपनी पर, ठीक है। जॉइंट स्टॉक कंपनी पर यह आपके लागू होती है एंटिटी की अवधारणा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरा लेखा सिद्धांत का अर्थ है, तो जो आपके डबल एंट्री सिस्टम है उसका क्या मतलब है? उसमें होता है जो प्रत्येक डेबिट का क्रेडिट और प्रत्येक क्रेडिट का डेबिट, ठीक है, मतलब समान डेबिट क्रेडिट, ठीक है, समान डेबिट समान क्रेडिट, तो क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन की दोहरा प्रणाली का आरंभ हुआ था, तो जो आपके डबल एंट्री सिस्टम है लेखांकन की, उसका कहाँ से हुआ था? मैंने आपको बताया इटली से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन समीकरण आधारित है, तो लेखांकन की समीकरण किस पर आधारित है? तो ये आपके डबल एंट्री सिस्टम से है, ठीक है। मैंने आपको सुदीर्घ संस्थान यानी कि गोइंग कंसर्न कंसेप्ट बता दिया, आपके मुद्रा मापांकन आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वित्तीय विवरण लेखांकन समीकरण प्रस्तुत करता है? तो कौन सा इनमें से वित्तीय विवरण है जो लेखांकन के समीकरण को प्रस्तुत करता है? तो प्रस्तुत कौन सा करेगा? लेखांकन समीकरण क्या होती है आपके? संपत्ति बराबर दायित्व और पूंजी, दायित्व प्लस पूंजी। तो ये आपके आर्थिक चिट्ठा है ना, वो आपके किसको बनाता है? विवरण लेखांकन समीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, और कौन सी अवधारणा से बनता है आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध संपत्तियों पर क्या प्रभाव पड़ा यदि देनदारों में पचास हजार रुपये नकद प्राप्त हुए? तो देनदारों में पचास हजार रुपये नकद प्राप्त होंगे तो वह आपके शुद्ध संपत्तियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो शुद्ध संपत्तियों की बात हो रही है यहाँ पे, तो बताइए शुद्ध संपत्तियों पर आपके कोई बदलाव नहीं होगा। क्या है वो नहीं होगा, क्योंकि कुल संपत्ति तो बढ़ जाएगी लेकिन शुद्ध संपत्ति वहीं रहेगी, ठीक है। तो आपके जो टोटल असेट्स है, ठीक है, टोटल असेट असेट्स है वो तो आपके बढ़ जाएगी, लेकिन जो आपके ग्रोस आपके एसेट्स है, ठीक है, कौन सी, जो आपके नेट असेट्स है, नेट, ठीक है, तो नेट असेट्स पे कोई फायदा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी पढ़कर आंसर दीजिए कि एक व्यवसायी ने इकतीस मार्च दो हज़ार पाँच को समाप्त लेखांकन वर्ष के दौरान पच्चीस लाख रुपए का माल खरीदा, जिसमें सत्तर प्रतिशत माल बेच दिया और उसने अंतिम रहतिया को पाँच लाख रुपए पर मूल्यांकित किया, न कि साढ़े सात लाख रुपए पर। इसका कारण क्या है? तो बताइए इसमें किस चीज का कारण है, बताइए। क्या उसने क्या अप्लाई किया तो इसने उसने ये दिमाग लगाया, तो इसमें आपने उसने कौन सी ये करी आपके परंपरावादी यानी कि आपके रूढ़िवादी, कौन सी रूढ़िवादी जो आपके सिद्धांत है उसको इसने फॉलो किया है। किसको किया है? रूढ़िवादी जो सिद्धांत है इसने उसको फॉलो किया है। अब आपके रूढ़िवादी सिद्धांत मैंने अभी आपको बताया था कि उसमें क्या सिस्टम रहता है। ये भाई बहुत ही सबसे हटके है रूढ़िवादी, जिसको विवेक भी कहते हैं, संकुचन भी कहते हैं, ठीक है, कन्वर्जेशन भी कहते हैं, प्रूडेंस कंसेप्ट भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि हानियों का लेखा करते हैं वर्तमान में, लेकिन लाभों का ध्यान नहीं रखते, ठीक है। जब भी तो है ना भाई, भाई जब भी तो ये साढ़े सात लाख रुपए में कर रहा है, पाँच लाख रुपए का मूल्यांकन किया, साढ़े सात का नहीं किया, तो इसलिए उसको क्या करना था, जबकि करना ज़्यादा था, क्योंकि पच्चीस का सत्तर परसेंट देख लो, अब ये यही होना चाहिए था वैसे, लेकिन उसने इतना कम किया, तो वो लाभों पे ध्यान नहीं दे रहा, केवल वो अपने हानियों का वर्तमान में लेखा कर रहा है, ठीक है। और फिर इसमें क्या किया जाता है, खर्चा ज़्यादा दिखाया जाता है, आय कम दिखाई जाती है, आपको पता है, संपत्तियाँ कम मूल्य पर दिखाई जाती है, दायित्व बढ़ाकर दिखाए जाते हैं। तो ऐसे करेंगे तो फिर लाभ कम होते हैं, लाभ कम होते हैं तो आपके टैक्स कम होता है, टैक्स कम होता है तो गुप्त संचयों का निर्माण होता है, और इसमें आपके डूबत आयोजनों का निर्माण होता है, आपको पता है, ठीक है। व्यापार के अंत में जो अंतरिम स्टॉक मूल्य दिखाया जाता है वो आपके लागत या बाजार मूल्य पर दिखाया जाता है, तो इन्होंने लागत या बाजार मूल्य पे दिखाया है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह विचारधारा कि एक लेखाकार को लाभों की संभावना नहीं चाहिए किंतु सभी हानियों के लिए व्यवस्था करनी चाहिए, तो किस में आता है? मैंने अभी अभी आपको बताया कि लाभों पर ध्यान नहीं देते लेकिन हानियों का लेखा करते हैं, तो किसमें करते हैं आपके विवेक, संकुचन, रूढ़िवादिता, परंपरावादिता, अनुदारवादिता, दूरदर्शिता, ठीक है, प्रूडेंस, कंजर्वेटिव, ये रूढ़िवादिता में आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूढ़िवादिता की अवधारणा के आधार पर अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन लागत या जो भी कम हो। तो रूढ़िवादिता के अकॉर्डिंग आपके अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन किस पर करते हैं आपके, बताइए किस पर करते हैं आपके? ये मैंने आपको बताया लागत पर करते हैं। किस पे करते हैं? लागत या बाजार मूल्य। बाजार मूल्य में इसमें आपके बाजार मूल्य में एक होता है शुद्ध वसूली मूल्य। कौन सा? शुद्ध वसूली मूल्य। तो शुद्ध वसूली मूल्य पर करते हैं। किस पर करते हैं? पहला ऑप्शन मत कर देना, ठीक है, पहला ऑप्शन आप करेक्ट मत कर देना। इसमें क्या आएगा आपके नेट रियलाइजेबल वैल्यू, इसका वेरी इंपॉर्टेंट है, net realisable realisable value NRV, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भावी हानियों के लिए आयोजन अथवा भावी लाभों पर विचार नहीं किया जाता, यह किस अवधारणा के ऊपर आधारित है? तो भावी हानियों के लिए आयोजन तथा भावी लाभों पर विचार नहीं किया जाता, तो ना तो हानियों पर आपके आयोजन किया जा रहा, ना ही लाभों पर किया जा रहा, तो ये किस पे हो रहा है? तो वर्तमान की तो हानियों पर करते हैं। किस पर करते हैं? वर्तमान की हानियों पर, और लाभों पर तो बिल्कुल ध्यान नहीं देते। तो किसमें होता है आपके रूढ़िवादिता, विवेक या संकुचन, या आपके परंपरागत या दूरदर्शिता या अनुदारवादिता, या आपके बोल सकते हैं इसको आप प्रूडेंस, ठीक है, कंजर्वेटिज्म या प्रूडेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, लागत अथवा बाजार मूल्य जो भी कम हो पर रहतिये का मूल्यांकन किया जाता है। लागत या बाजार मूल्य जो भी कम हो इन पर रहतिये का मूल्यांकन किया जाता है। तो कौन सी अवधारणा है आपके? मैंने आपको बताई परंपरागत अवधारणा, ठीक है। कौन सी परंपरागत अवधारणा में आपके बाजार मूल्य या एनआरवी पे करते हैं, जबकि आपके गोइंग कंसर्न कंसेप्ट है उस पर ऐतिहासिक लागत पर संपत्तियों को आर्थिक चिट्ठे में दिखाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वसूली मूल्य पर या शुद्ध वसूली मूल्य पर या लागत मूल्य पर जो भी कम हो व्यापारिक रहतियों का मूल्यांकन कौन सी परंपरा का उदाहरण है? तो बताइए कौन सी का है? शुद्ध वसूली मूल्य की बात हो रही है, तो शुद्ध वसूली मूल्य के आपके मैंने बताई पुरातनवादी, पुरातनवादी को इसमें आएगा कंजर्वेटिज्म, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं आपके? रूढ़िवादिता। क्या बोलते हैं? रूढ़िवादिता बोलते हैं, अनुदारवादिता बोलते हैं, विवेक बोलते हैं, संकुचन बोलते हैं, आपके परंपरागत बोलते हैं, ठीक है, दूरदर्शिता बोलते हैं, अनुदारवादिता भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देनदार पचास हजार रुपए के हैं, किसी मान्यता के अनुसार अशोध्य ऋण के लिए पाँच परसेंट प्रावधान बनाया जा सकता है? बताइए देनदार कितना है, डेबिटर कितना है, पचास हजार रुपये। तो कौन सा प्रोविजन होगा जिसके अकॉर्डिंग बैड डेबिटेड, जो बैड डेबिट है आपका अशुद्ध ऋण है, ठीक है, बैड डेबिट है, उसको पाँच परसेंट का प्रावधान बनाया जाता है। तो किसमें बनाया जा सकता है? रूढ़िवादिता में। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बनाया जाता है, किसमें बनाया जा सकता है? इसमें आपके होता है, एक तो होता है डेब्ट प्रोविजन। क्या होता है? डेब्ट प्रोविजन का निर्माण इसी में होता है आपके, ठीक है। एक तो डेब्ट और एक डिस्काउंट प्रोविजन। तो पाँच परसेंट का प्रावधान किसमें होगा आपके? रूढ़िवादिता। मैंने आपको बताया था कि आपके जो देनदार है उस पर डूबत आयोजन और आपके बट्टा आयोजन का निर्माण किया जाता है, ठीक है।
तो ये आपके दोनों का ही किसमें किया जाता है, डेबिट प्रोविजन और डिस्काउंट प्रोविजन का किसमें वर्णन किया जाता है, रूढ़िवादिता में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक व्यवसायी क्या, एक व्यवसायी ने 25 लाख रुपए का माल खरीदा तथा 80% को 31 मार्च 2011 को समाप्त होने के लेखांकन वर्ष के दौरान बेच दिया। शेष माल का बाजार मूल्य केवल चार, चार लाख रुपए है, उसमें अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन लागत पर किया। तो मैं किस अवधारणा का उल्लंघन किया है, तो किस अवधारणा का उल्लंघन किया उसने बताइए। 25 का 80% उसने समाप्त होने के लिए 25 का 2 कितना होता, 5 होता, लेकिन 4 की बात कर रहा है वो, ठीक है, कितना होता उसका, 4 लाख की बात कर रहा है वो, किसकी कर रहा है, शेष माल का बाजार मूल्य 4 लाख रुपए बता रहा है, जबकि होना कितना चाहिए था उसका, 2 लाख। कितना होना चाहिए था, कितना होना चाहिए था, 2 लाख। 80% के हिसाब से कितना होना चाहिए था उसका, 2 लाख का। तो ये आपके तो कितना हो जाएगा इसमें, चार लाख पच्चीस के पाँच लाख का होता, पाँच लाख का, पाँच लाख के हिसाब से ये कम पड़ रहा है, तो आपके दो पाँच लाख से कम पर है, ठीक है, तो पाँच लाख से कम पर है तो वही आपके रूढ़िवादिता, क्योंकि ध्यान नहीं दे रहा ना, ये 5 लाख होना चाहिए था वैसे इसका, भाई 80% दे दिया तो बचा कितना, बीस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस का बीस परसेंट कितना होता है, 5 लाख, ठीक है, 5 लाख होता है तो 5 लाख से 4 लाख कम है, कम पर दे रहा है तो वही रूढ़िवादिता का उल्लंघन कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिखावटी, क्या दिखावटी साज सज्जा से क्या मतलब है? तो आपके जो दिखावटी साज सज्जा है उससे आप क्या समझते हैं, विंडो ड्रेसिंग। दिखावटी साज सज्जा को इंग्लिश में बोलते हैं आपके विंडो ड्रेसिंग, ठीक है। तो क्या समझते हैं आप विंडो ड्रेसिंग से, बताइए इनमें से क्या आएगा। विंडो ड्रेसिंग से आप क्या समझते हैं, तो ये होगा आपके विनियोक्ताओं को आकर्षित करने हेतु अधिक लाभ दिखाना। जो नई नई कंपनियां होती है वो आपके विनियोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए शेयरिंग, अपने शेयरिंग लगाने के लिए दूसरों को वो अपने क्या लाभ ज़्यादा दिखाती है, ठीक है, इसको बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूढ़िवादिता की संकल्पना जब चिट्ठे में लागू की जाती है तो पैदा कर देती है। तो बताइए जब आपके जो कंजर्वेटिज्म जो कंसेप्ट है उसको जब बैलेंस शीट में लागू की जाती है तो उसमें क्या होता है, तो उसमें होता है आपके संपत्तियों का अवमूल्यन होता है। क्या होता है, संपत्तियां होती है जो आपके आपके असेट्स होती है उनका क्या होता है, आपके क्या होता है, अंडर स्टेटमेंट्स, क्या होता है, अवमूल्यन होता है। क्यों, खर्चे ज़्यादा होते हैं, ठीक है, खर्चों को इसमें क्या करते हैं, बढ़ के दिखाई देते हैं, खर्चे बढ़ाते हैं और आपके आय कम दिखाते हैं। इसमें क्या करते हैं, आय को कम दिखाते हैं और संपत्ति कम मूल्य पर दिखाई जाती है। किस पे दिखाई जाती है, तो संपत्तियों का अवमूल्यन, संपत्ति कम मूल्य पर दिखाई जाती है, लाभ कम होते हैं, टैक्स कम देना पड़ता है, गुप्त संचयों का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अवधारणा के अंतर्गत संदिग्ध दायित्व को चिट्ठे के नीचे फुटनोट के रूप में दिखाते हैं? तो फुटनोट के रूप में किस अवधारणा में दिखाते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट है। फुटनोट के रूप में जो आपके संदिग्ध दायित्व हैं उनको दिखाते हैं, तो ये होगा आपके अभिव्यक्ति की अवधारणा, डिस्क्लोजर। क्या बोलते हैं इसको? डिस्क्लोजर की जो आपके डिस्क्लोजर की जो आपके कंसेप्ट है उसमें आपके शॉर्ट समरी लिखी जाती है, नरेशन लिखा जाता है और फुटनोट लिखा जाता है। ठीक है, क्या क्या लिखा जाता है? शॉर्ट समरी लिखी जाती है, नरेशन लिखा जाता है और एक फुट फुट नोट लिखा जाता है ये आपके डिस्क्लोजर में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निवेश का बाजार मूल्य, क्या निवेश का बाजार मूल्य आर्थिक चिट्टे के नीचे एक फुटनोट के रूप में दिखाया जाता है। तो फुटनोट के रूप में किसको दिखाया जाता है आपके? मैंने आपको अभी बताया डिस्क्लोजर में किसमें दिखाया जाता है? प्रकट प्रकटीकरण की अवधारणा में। किसमें? प्रकटीकरण की अवधारणा में, डिस्क्लोजर की कंसेप्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन विवरणों में आकस्मिक दायित्वों के बारे में अपेंडिंग नोट के माध्यम से, क्या अपेंडिंग नोट के अभ्यास के अनुसार किसको? तो अपेंडिंग नोट्स क्या मतलब है? किसी डॉक्यूमेंट के एंड में जो नोट जोड़ा जाता है ना उसको बोलते हैं अपेंडिंग नोट। ठीक है, तो वही आप में किसमें आ जाएगा? प्रकटीकरण की परंपरा में। किसमें आ जाएगा? प्रकटीकरण की परंपरा में। Very important question. Next question, पैसों को छोड़ना और आर्थिक विवरणों में पूर्णांक के रूप में व्यक्त करना। तो पैसों को तो छोड़ देते हैं और आपके आर्थिक विवरणों में केवल पूर्णांक के रूप में लिखते हैं। किसमें? पैसों को छोड़ देंगे और केवल पूर्णांक के रूप में व्यक्त करेंगे तो उसको क्या बोलते हैं आपके? सारता के उदाहरण। वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बता देता हूँ। क्या है इसको बोलते हैं आपके सारता के उदाहरण। क्या बोलते हैं? सारता, या इसको बोलते हैं मैटरलिटी। क्या बोलते हैं? मैटरलिटी। ठीक है, मैटेरियलिटी। क्या बोलते हैं? मैटेरियलिटी, मैटेरियलिटी। ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी हो जाएगा। मैं अब आपके इसके बारे में डिटेल से बताता हूँ। सताता सारता के अवधारणा में इसका नाम क्या होते हैं? इसको आपके महत्वपूर्णता के अवधारणा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? महत्वपूर्णता की अवधारणा भी कहते हैं। इसको सारता की अवधारणा भी कहते हैं। ठीक है, इसको सारवानता की अवधारणा भी कहते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? सारवानता की अवधारणा। ठीक है, इसको तथ्यात्मक अवधारणा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? तथ्यात्मक अवधारणा भी कहते हैं। इसको भौतिकता की अवधारणा भी कहते हैं। तो भौतिकता, तथ्यात्मकता, सारवानता, सारता, महत्वपूर्णता, तो मैटेरियलिटी कंसेप्ट है। अब ये आपके होता है ना, जो ये पूर्ण प्रकटीकरण है ना, डिस्क्लोजर, उसका क्या होता है? ये अपवाद। क्या होती है? ये आपके पूर्ण प्रकटीकरण होती है ना, उसका अपवाद होती है। कैसे होती है? क्योंकि जो इसमें आपके इम्पोर्टेंट नहीं है ना, क्या जो इम्पोर्टेंट नहीं है तो उसको नहीं है तो, तो उसको नहीं दिखाते, और जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, तो जो इम्पोर्टेंट है उसको दिखाया जाता है। तो केवल इम्पोर्टेंट चीज की ही ये बात करती है। ठीक है, जो इम्पोर्टेंट तथ्य हैं उनको ही आप उपयोगकर्ता के निर्णय को प्रभावित करते हैं, ठीक है। अब क्या क्या होते हैं इसमें, अब इसमें आपके सारता के उदाहरण में मैं इम्पोर्टेंट कुछ होते हैं, जैसे एक तो होता है पैसों को पूर्णांक में बदलना। क्या होता है? पैसों को पूर्णांक में बदलना। एक होता है जैसे कैलकुलेटर की खरीद है उसको स्टेशनरी वे में दिखाना। क्या? एक तो पैसों को पैसों को आपके पूर्णांक में दिखाना, एक कैलकुलेटर की जो खरीद है उसको आपके स्टेशनरी व्यू में दिखाना, ठीक है, स्टेशनरी बिल में दिखाना, ठीक है। और एक आपके छोटे छोटे व्यय होते हैं ना, उनको किस छोटे जो आपके छोटे छोटे बिल है, ठीक है, उनको आप किस में दिखाओगे, आप विविध व्यय में दिखाना, ठीक है, किस में आएगा, विविध व्यय में दिखाना, ठीक है। तो ये आपके तीन चीज है वेरी इंपॉर्टेंट, इनको आपको याद करना है। इसको क्या बोलते हैं, महत्वपूर्णता की अवधारणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक उपक्रम मार्च 2005 से अपने व्यवसाय को बंद करने का प्रस्ताव करता है तथा अपनी सभी संपत्तियों को चार माह की अवधि के भीतर बेच डालने का निर्णय लेता है। मार्च इकतीस 2005 को आर्थिक चिट्ठा की संपत्तियों को उनके पर दिखाना चाहिए। तो किस चीज पर दिखाना चाहिए उसको? 2005 में वो अपने उपक्रम को, व्यवसाय को बंद करने का प्रस्ताव करता है, तो इकतीस मार्च की बैलेंस शीट की जो संपत्ति है उनको किस पर दिखाएगा वो, बताइए किस पर दिखाएगा, जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके किस पर दिखाएगा। तो यह दिखाएगा आपके शुद्ध वसूल करने योग्य मूल्य, किसके, शुद्ध वसूल करने योग्य मूल्य यानी कि बाजार मूल्य। किस पे आएगा आपके, बाजार मूल्य की बात होएगी यहाँ पे। तो अब ये किस क्यों कर रहा है, आपके कम समय के जो व्यापार होता है ना उसकी बात हो रही है, ये किसकी हो रही है बात है, कम समय के जो आपके व्यापार मूल्य होते हैं, कम समय का जो व्यापार होता है उसमें बात हो रही है। तो उसमें कम समय का जो व्यापार है तो आपके उस आधार पर ये रूढ़िवादिता में आएगा। किसमें आएगा, रूढ़िवादिता में। किसमें आएगा, रूढ़िवादिता में, ठीक है, कंजर्वेटिज्म के आधार पर, ठीक है। अगर गोइंग कंसर्न में आता तो ऐतिहासिक लागत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राय यह माना जाता है कि व्यवसाय निकट पूर्वानुमान योग्य भविष्य में विघटित नहीं होगा। क्या यह मान रहा है कि व्यवसाय है वो निकट भविष्य में विघटित नहीं होगा, तो किसमें माना जाता है बताइए, किसमें माना जाता है ये? तो मैंने आपको बताया चालू उद्यम के कारण। किसमें, गोइंग कंसर्न में बिजनेस को लॉन्ग टर्म मानते हैं। क्या मानते हैं, लॉन्ग टर्म, ठीक है, लॉन्ग टर्म तक चलता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थायी एवं चालू संपत्तियों को किस अवधारणा में समूहीकृत किया जाता है? तो जो आपके स्थायी संपत्ति होती है और चालू संपत्ति है तो उसको किस अवधारणा में वर्गीकरण है? तो मैंने आपको बताया, एक तो मैं किया व्यय का, एक किया आपके संपत्ति का, ठीक है, एक आपके व्यय का और एक आपके किसका किया है, संपत्ति का, ठीक है, और एक आपके किसका किया है, दायित्व का। तो इन सब का किसमें किया गया आपके वर्गीकरण, किसमें किया गया आपके गोइंग कंसर्न में, किसमें किया गया है, गोइंग कंसर्न में, ठीक है। तो एक आपके ये दायित्व, तो इन चीज़ों का वर्गीकरण किसमें किया है आपके? सुदीर्घ संस्थान में। किसमें किया गया है? सुदीर्घ संस्थान यानी कि चालू उद्यम, यानी कि सतत संस्थान, यानी कि going concern concept. Next question, next question आपके सामने ये है स्क्रीन पर, आप इसको पढ़कर आंसर दीजिए अच्छे से। और क्या आएगा? एक चार पाँच दो हजार पाँच को एक भवन चार लाख रुपए में क्रय किया गया। इकतीस मार्च दो हजार छः को इसका शुद्ध वसूल होने योग्य मूल्य पाँच लाख रुपए था। इकतीस मार्च दो हजार छः की पुस्तकों में दिखाए जाने वाला मूल्य क्या होगा? तो बताइए इनमें से क्या होगा, इसका मूल्य किस चीज पर होगा? अब यह आपके किस पे होगा भाई? आपके अगर रूढ़िवादिता पे होता तो वो तो आपके एनआरवी पे, यानी कि जो नेट रियलाइजेशन वैल्यू है उस पर करती है, ठीक है। और अगर आपके ये बात अगर रूढ़िवादिता पे होती, सॉरी गोइंग कंसर्न पे होती, किस पे होती? गोइंग कंसर्न पे होती। अगर यही बात किस पे होती? गोइंग कंसर्न पे होती, तो यह आपके किस पे होती? एनआरवी पे होती। किस पे होती? अगर निकट भविष्य में होता तो एनआरवी पे, और अगर ये स्थायी संपत्ति लॉन्ग टर्म के लिए होती तो ये ऐतिहासिक लागत पर होती। किस पे होती? ऐतिहासिक लागत पर। कौन सी पे होती? ऐतिहासिक लागत पर, ठीक है, जिसको आप लागत कीमत भी कह सकते हैं या ऐतिहासिक लागत भी कहेंगे, ठीक है। क्या हो जाएगा? ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानवीय संसाधनों को निम्न अवधारणा के कारण चिट्ठे में प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। तो किस अवधारणा के कारण मानव के जो संसाधन है, मानवीय संसाधन है, उनको बैलेंस शीट में प्रदर्शित नहीं किया जाता? तो किसमें? मुद्रा मापन। क्या? क्योंकि मुद्रा मापन के अकॉर्डिंग केवल मौद्रिक व्यवहारों को ही किया जाता है। किसमें किया जाता है? केवल जो मौद्रिक व्यवहार है उनको ही आपके बैलेंस शीट में प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा मापन व्यवहार के अनुसार, मुद्रा मापन व्यवहार के अनुसार करेंसी व्यवहार, करेंसी संव्यवहार एवं घटनाएं खाता पुस्तकों में लिखी जाती है। तो घटनाएं एवं आपके जो करेंसी व्यवहार है उनको किस में लिखा जाता है? आपके देश की प्रभावी मुद्रा में, जिसमें खाता पुस्तकें तैयार की जाए। तो जिस प्रभावी मुद्रा में आपके खाता पुस्तकें तैयार की जाती है उसी में लिखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानवीय संपत्तियों का लेखांकन अभिलेखों में कोई स्थान नहीं रखता, यह किस पर आधारित है? तो किस पर आधारित है? ये आपके मुद्रा मापन पर। किस पर आधारित है? क्योंकि मानवीय संपत्तियों को नहीं लेते, इसमें केवल मौद्रिक व्यवहारों को लेते हैं। किसको लेते हैं? मौद्रिक व्यवहारों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अवधारणा के अनुसार केवल उन्हीं लेन देनों का रिकॉर्ड किया जाता है जिनको मुद्रा के रूप में मापा जाता है? तो कौन सी हो जाएगी आपकी मुद्रा मापांक, यानी कि मनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। किसके अकॉर्डिंग? मनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग केवल मौद्रिक व्यवहारों को ही लिया जाता है। ग्राहक से माल का ऑर्डर प्राप्त करना इसको नहीं लिया जाता, व्यापारिक बट्टा को नहीं लिया जाता, कर्मचारी की बर्खास्तगी को नहीं लिया जाता, कर्मचारी को संपत्ति के रूप में मानने को भी नहीं लिया जाता मुद्रा मापांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है और आपको इसको पढ़कर आपको जवाब देना है, क्या आएगा इसमें आपका आंसर। ये आपके सामने क्वेश्चन है। आरपीजी ने एक अप्रैल दो हज़ार नौ को पाँच हज़ार रुपये में पीक्यूआर लिमिटेड से उपकरण क्रय किया। संपत्ति को कारखाने तक लाने में दो हज़ार रुपये माल भाड़ा व्यय किया तथा उद्देश्य उपभोग संभव बनाने हेतु तीन हज़ार रुपये स्थापना पर व्यय किए गए। इकतीस अप्रैल दो हज़ार दस को मशीनरी का मूल्य छः हज़ार रुपये है। भाई लास्ट में कितना आ रहा है उसका छः हज़ार नहीं साठ हज़ार रुपये है, ठीक है। पहले तो कितना था उसका पचास हज़ार, ठीक है। अब वो होना कितना चाहिए था उसके पचास पचास हज़ार तो एक है, ठीक है, पचास हज़ार तो एक है, प्लस उसके दो हज़ार एक है और तीन हज़ार उसके एक है। कितने होने चाहिए थे वैसे टोटल उसके पचपन हज़ार होने चाहिए थे। कितने होने चाहिए थे? पचपन हज़ार। लेकिन वो साठ हज़ार रुपये प्रकट करना चाह रहा है, तो इसका मतलब क्या है भाई? वो अगर साठ हज़ार रुपये प्रकट करना चाह रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो किस चीज़ पर दिखाना चाहता है उसको अवधारणा को? ऐतिहासिक लागतों पर। किस पे? ऐतिहासिक लागतों पर दिखाना चाहता है। तो इसमें आपके बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऐतिहासिक जो पहले की लागत है ना वो उन्हीं पे दिखाना चाहता है, ठीक है, बाजार मूल्य पर नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं की तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको आरएसआर की trick, gf and ar की ट्रिक, आपके जूनियर अकाउंटेंट के 500 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, rsr के, gf and ar के दोनों के मिल जाएंगे आपको, अकाउंटेंट के ऑफिशियल पेपर भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है, ऑडिटिंग के MCQ मिल जाएंगे, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के आपको MCQ भी करवा दिए गए, उनको भी आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। चलते हैं अब आगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस वाई जेड लिमिटेड वर्ष दर वर्ष की क्रमागत विधि का प्रयोग करते हैं। तो वर्ष दर वर्ष हास, ठीक है, किसकी बात हो रही है? वर्ष दर वर्ष हास की क्रमागत विधि का, यानी कि जिस विधि का उपयोग करते हैं वो किस कारण करते हैं भाई, वो कौन सी है, वो कौन सी विधि है ऐसी जिसके कारण उसका ऐसे इस तरीके से उपयोग करते हैं। तो बताइए कौन सी विधि है वो ऐसी जिसके कारण आपके ऐसे वर्ष दर वर्ष प्रयोग करते हैं। तो हर वर्ष, ठीक है ना, हर वर्ष आपके जो समान नीति रहती है, क्या हर वर्ष अगर आपके समान नीति रहती है तो वो एकमात्र होती है आपके निरंतरता। कौन सी होती है? निरंतरता। निरंतरता ही के ही आपके, निरंतरता का ही आपके क्या होता है, इसका एक और दूसरा नाम होता है एकरूपता। क्या होता है? एकरूपता भी कह सकते हैं या इसको सततता भी कह सकते हैं, सततता, ठीक है, या इसको स्थायित्व भी कह सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि वर्ष दर वर्ष समान लेखांकन की जो नीतियाँ होती है ना वो समान रहती है, ठीक है, उनमें परिवर्तन नहीं किया जाता। और परिवर्तन करना है तो उनमें आपके दो नियम है, उनके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। जब कर सकते हैं क्या तो कानून या विधि के संनियमन के पालन करने के लिए, या आपके वित्तीय विवरण या लेखा पुस्तक होती है ना, उनका बेहतर प्रस्तुतिकरण करने के लिए। तो दो ही नियमों के कारण उनका आपका परिवर्तन कर सकते हैं, वरना वर्ष दर वर्ष आपके लेखांकन की जो जो आपकी यूनिफॉर्मिटी है, वो आपके जो पॉलिसी है उसको यूनिफॉर्म में रखना पड़ता है, उसमें कंटिन्यूटी रखनी पड़ती है, कंसिस्टेंसी रखनी पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बार अपनी अपनाई गई लेखांकन नीति परिवर्तित नहीं की जाए जब तक ऐसे परिवर्तन की अत्यंत आवश्यकता न हो, तो किसमें आती है आपके? स्थायित्व भी कह सकते हैं, मैंने आपको बताया, निरंतरता भी कह सकते हैं, आपको मैंने बताया, सततता भी कह सकते हैं, मैंने आपको बताया, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन नीतियां एक अवधि से दूसरी अवधि, लेखांकन नीतियां वो एक अवधि से दूसरी अवधि तक निरंतर अनुसरण करती है, तो किसमें करती है ये आपके? तो मैंने आपको बताया निरंतरता में। निरंतरता को स्थायित्व भी कहते हैं, ठीक है, इसको आपके सततता भी कहते हैं, एकरूपता भी कहते हैं, कंसिस्टेंसी भी कहते हैं, कंटिन्यूटी भी कहते हैं, इन्फॉर्मिटी यूनिफॉर्मिटी भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन नीति में क्या, लेखांकन की जो नीति है उसमें परिवर्तन उचित ठहराया जाता है। तो लेखांकन की नीति में परिवर्तन उचित ठहराया जाता है किस क्रम में कर सकते हैं? या तो आप लेखांकन के मानदंडों में पालन कर करने के चक्कर में कर सकते हैं, या उपक्रम के वित्तीय विवरणों की अधिक उपयुक्त प्रस्तुति करने के लिए कर सकते हैं, या संनियमों की तामील करने में कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा आपके इन तीनों में लेखांकन मानदंडों के पालन करने में, उपक्रम के वित्तीय विवरणों की और अधिक उपयुक्त प्रस्तुति देने के लिए, या संयम की तामील में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा D option correct. Next question, एक उपक्रम के आर्थिक जीवन को के अनुसार आवधिक अंतराल में बांटा जाता है। तो जो आपके एक उपक्रम है उसके आर्थिक जीवन को अंतर जो आपके समय अंतराल में बांटा जाएगा तो उसको क्या बोलते हैं? अवधि की अवधारणा। क्या बोलते हैं? पीरियोडिसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पीरियोडिसिटी बोलते हैं, या अवधि अवधारणा बोलते हैं, या कालबद्धता अवधारणा बोलते हैं। इसमें आपके जो आपको जो अंतराल होता है अनंत जीवन काल, उसको निश्चित अंतरालों में बांटा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, का पालन करके एक वर्ष की अवधि के लिए लाभ हानि खाता बनाया जाता है। तो किसका पालन करके एक वर्ष की अवधि का लाभ हानि खाता किसमें बनाते हैं आपके? कालबद्ध कालबद्धता अवधारणा या कालबद्धता अवधि अवधारणा, या इसको पीरियोडिसिटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लेखांकन अवधि के व्यय को निर्धारण आधारित है। तो अवधि के व्यय, तो अवधि के व्यय किसमें करेंगे आपके? एक लेखांकन अवधि है उस, उसके अकॉर्डिंग व्ययों का निर्धारण यानी कि खर्चों का निर्धारण कर रहे हैं। किसका निर्धारण कर रहे हैं? खर्चों का निर्धारण। तो किस आधार पर होता है ये आपके? ये होता है आपके मैचिंग या मिलान के सिद्धांत पर। किस पर होता है?
मिलान के सिद्धांत पर होता है। किस पे होता है? मिलान, या मिलान को आप क्या बोलते हैं? मैचिंग का सिद्धांत, ठीक है। अब क्या होता है, ये मैचिंग का जो सिद्धांत है ना, ये आपके उपार्जन की अवधारणा पर ही आधारित होता है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, आपके लाभ हानि का जो खाता होता है ना, उसको निर्माण करते हैं, ठीक है। अब इसकी, इसके अकॉर्डिंग ही है ना, आपके लाभ हानि का जो खाता है ना, वो सही सही लाभ हानि बताता है, ठीक है। अब लाभ हानि का खाता होता है, उसमें आप क्या क्या प्रदर्शित करते हैं, अदत्त या पूर्वदत्त या उपार्जित या अनुपार्जित। अदत्त को बोले तो आपके अदत्त क्या होता है, आपके आउटस्टैंडिंग, और आपके पूर्वदत्त होता है प्रीपेड, और आपके उपार्जित होता है एक्रूड, और आपके अनुपार्जित होता है अनअर्न्ड, ठीक है। और इसमें एक आपके जो मिलान होता है, मैचिंग होता है, इसमें एक बात और वेरी इंपॉर्टेंट है, जो आपका जो फिक्स अवधि है उसी की आय का मिलान जो फिक्स अवधि के व्यय के साथ किया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। उसी अवधि के आय का मिलान उसी अवधि के व्यय के साथ मिलान किया जाता है, तभी इसको कहते हैं मिलान की अवधारणा। तो वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अशोक बीस हजार रुपये भुगतान करके पचास हजार रुपये का कपड़ा खरीदते हैं और उपार्जन अवधारणा के अनुसार अनुसार व्यय की राशि क्या होगी। भाई उपार्जन की बात कर रहे हैं यहाँ पर, कौन सी अवधारणा की बात कर रहे हैं, उपार्जन अवधारणा की बात कर रहे हैं, तो उसका व्यय क्या रहेगा। अशोक ने कितने रुपए की बात करी, बीस हजार रुपए का भुगतान करके पचास हजार रुपए का कपड़ा खरीदा है, तो उपार्जन अवधारणा के अनुसार व्यय क्या होगा, तो उपार्जन वही होगा भाई, भाई कितने रुपए का खरीदा है उसने, पचास हजार रुपए का खरीदा है, ठीक है। चाहे उसने भुगतान बीस हजार रुपये किया है तो वो लेकिन जोड़ तो पूरा पचास हजार रुपये का ही होगा ना भाई, बाकी उसके दायित्व में चल जाएंगे, लेकिन होगा तो होगा ना वो। तो जो आय जितनी भी प्राप्त होती है उसको दर्ज कर ली जाती है, ठीक है। व्यय प्राप्त होते ही दर्ज कर लिए जाते हैं, यही आपके उपार्जन की अवधारणा होती है। जितना आय कितनी भी हो, व्यय कितना भी हो, उनको तुरंत ही आपके क्या कर लिया जाता है, दर्ज कर लिया जाता है, चाहे वो अभी मिले चाहे बाद में मिले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राहक से प्राप्त अग्रिम को विक्रय के रूप में नहीं लिया जाता, यह यहाँ आधारित है। तो जो कस्टमर है उससे अग्रिम यानी कि पूर्वदत्त आपके प्रीपेड मिलता है, उसको विक्रय के रूप में नहीं लिया जाता। किसमें होता है, आपके उपार्जन के अवधारणा पर होता है। किसमें होता है, उपार्जन की आय को आय में ही और व्यय को व्यय में ही, ठीक है, चाहे वो बाद में मिले चाहे अभी मिले, ये उपार्जन की आपकी अवधारणा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक लेखा प्रणाली का जनक कौन है? तो ये आपके लुकास पेसियोली। कौन है? लुकास पेसियोली। कहाँ हुई थी इनका जन्म? इटली में, <coughs> सॉरी इटली में, ठीक है, पंद्रहवीं शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपार्जन अवधारणा में लेन देनों व घटनाओं का प्रभाव निर्धारित किया जाता है, तो कौन सी अवधारणा में किया जाता है? उपार्जन के आधार पर ही किया जाता है। इसमें किस पे आधार पर किया जाता है? उपार्जन की जो अवधारणा उसमें लेन देनों एवं घटनाओं का प्रभाव किसमें किया जाता है? उपार्जन के आधार पर ही किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है और आप इसको पढ़कर जवाब दीजिए कि इसमें क्या आ जाए, क्या ऑप्शन आएगा, ठीक है। वर्ष 2009 के दौरान मोहन ने पंद्रह लाख रुपए में माल खरीदा और चार बटा पाँच माल अठारह लाख में बेच दिया तथा सत्ताईस हजार रुपये के व्यय का भुगतान किया। उसने दिसंबर 2008 के विद्युत बिल का पाँच हजार रुपये भुगतान किया तथा माह जनवरी 2010 हेतु पंद्रह हजार रुपये अग्रिम वेतन दिया और उसने पैंतीस हजार रुपये शुद्ध लाभ की गणना की। कितने की? शुद्ध लाभ कितना मिला उसको? पैंतीस हजार रुपये। तो उसके द्वारा गणना किया गया लाभ क्या सही है? तो बता किसके अकॉर्डिंग सही है, उसका लाभ किसके अकॉर्डिंग सही है? भाई जो मिल गया ना वो ठीक है। लाभ हानि खातों का निर्माण करके किया है उसने, किसने? लाभ हानि खातों का निर्माण। तो लाभ हानि खाते का निर्माण किस में होता है? मैंने आपको बताया कि मैचिंग में, क्योंकि जब शुद्ध शुद्ध विक्रय, शुद्ध आय से शुद्ध व्यय का मिलान करेंगे जब जाके तो लाभ हानि खाते मिलेंगे। तो किस में होगा आपके? मिलान अवधारणा के अनुसार। मिलान अवधारणा के अनुसार आपके प्रॉफिट, प्रॉफिट और लॉस का जो अकाउंट बनाया उसके अकॉर्डिंग ही आपके प्रॉफिट और लॉस को बताया जाएगा, क्योंकि वहां पर आपके शुद्ध आय को और शुद्ध व्यय को लिखा जाता है, जब जाके आपके प्रॉफिट लॉस का पता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, आप फटाफट जवाब दीजिए। अदत्त खर्चे साल के अंत में लाभ हानि खाते में दिखाए जाते हैं, ये किस अवधारणा के अनुसार है? जो पूर्व अदत्त है, जो दिए गए नहीं है, आउट आउटस्टैंडिंग जो खर्चे हैं, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंडिचर है, वो साल के अंत में लाभ हानि खाते में दिखाए जाते हैं। तो क्यों दिखाए जाते हैं भाई ये? तो ये आपके मिलान के अवधारणा के अकॉर्डिंग ही दिखाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि मान लो आय तो आपके पंद्रह सौ रुपये की हुई, ठीक है, और वह आपके अट्ठारह सौ रुपये का हुआ, ठीक है, तो उसको जितना भी हानि हुई, जितना भी प्रॉफिट हुआ ना, वो सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अकॉर्डिंग ही पता चलता है। तो ये एकमात्र मिलान की अवधारणा से पता चलता है। तो क्या हो जाएगा आपके ए ऑप्शन करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन है, उत्पादों के विक्रय से आगम को सामान्यतः उस अवधि में वसूल किया जाता है जिसमें, जिसमें किसमें, जिसमें आगम का मतलब होता है आय, तो आय को आपके जिसमें विक्रय किया जाता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपके बी ऑप्शन, उसी अवधि में आपके, उसी अवधि में क्या किया जाता है आपके विक्रय, तो उसी में आपके आय हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल लेखांकन प्रकल्पनाएं हैं, तो मूल लेखांकन प्रकल्पनाएं यानी कि जो आपके फंडाल फंडामेंटल अकाउंटिंग एजम्पशन है वो कौन सी है बताइए, कौन सी होती है? महत्वपूर्णता नहीं होती, व्यवसायिक अस्तित्व नहीं होती, चालू उद्यम नहीं होती, चालू उद्यम होती है, द्विपक्ष नहीं होती, द्विपक्ष, ठीक है, चालू उद्यम होएगी, क्या होएगी? गोइंग कंसर्न, ठीक है। आपके मूल लेखांकन प्रकल्पनाएं हैं वो कौन कौन सी होती है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तीन तरह की होती है आपके, फंडामेंटल अकाउंटिंग एजम्पशन होती है, आपकी गोइंग कंसर्न होती है, एक्रुअल होती है और कंसिस्टेंट होती है, ठीक है। कौन कौन सी होती है? सुदीर्घ संस्थान, ठीक है, उपार्जन होता है, ठीक है, निरंतरता होती है। तो ये आपके क्या क्या होती है, गोइंग कंसर्न, एक्रुअल और एक, आपके कंसिस्टेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधारभूत लेखांकन मान्यताएं हैं। तो बताइए आधारभूत इनमें से लेखांकन की जो मान्यताएं हैं कौन कौन सी, मैंने अभी आपको बताई कौन कौन सी है। आधारभूत लेखांकन की मान्यताएं कौन कौन सी इनमें से, चालू उपक्रम है, उपार्जन है, स्थायित्व है, तीनों ही होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधारभूत लेखांकन मान्यताएं हैं। तो आधारभूत लेखांकन मान्यताएं कौन कौन सी है, आपके सुदृढ़ संस्थान है, ठीक है, सुदृढ़ संस्थान है, सततता है, उपार्जन है, तो क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा आधारभूत लेखांकन मान्यता नहीं है, तो इनमें से कौन सी नहीं है, सुदृढ़ संस्थान है, संत उपार्जन है, तो रूढ़िवादिता नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से आपको मिलान करना है और बताना है कि कौन सा इसमें से कौन सा सही है। बताइए, मिलान कीजिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से और आप नीचे बताइए कि कौन सा इनमें से सही होगा। बताइए, मिलान करिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है आपको और जल्दी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कौन सा इनमें से सही होगा। ये है आपके पास सामने चार option A B C D one two three four. तो बताइए इनमें से क्या होगा। ए में क्या आएगा, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी का समर्पण मूल्य पर दिखाना। संयुक्त जो जीवन बीमा पॉलिसी है ना, उसको आपके समर्पण मूल्य पर दिखाएंगे। तो ये इसमें क्या आएगा आपके, तो यह आपकी है कि यह आपके रूढ़िवादिता में आ जाएगी। किस में आ जाएगी, रूढ़िवादिता में, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, ए में क्या आ जाएगा, थ्री। कर्मचारियों के समूह भावना तथा कर्तव्य निष्ठा को लेखा पुस्तकों में दर्ज नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये किस में आएगा आपके, किस में आएगा, तो बी में क्या आ जाएगा आपके, फोर आ जाएगा। क्यों, क्योंकि केवल मुद्रा मापांक, यानी क्योंकि पुस्तकों में क्या लिखा जाता है, केवल मॉनेटरी जो आपके मौद्रिक है उनको ही लिखा जाता है, मौद्रिक व्यवहारों को ही, ठीक है। हास स्कंदन मूल्यांकन की विधि में निरंतर परिवर्तन नहीं किया जाना चाहिए। तो ये किस में लिखा जाता है आपके, बताइए किस में नहीं लिखा जाता, तो ये आपके निरंतर परिवर्तन नहीं करना है, तो एक समान पॉलिसी किस में होगी आपके, सी में क्या आ जाएगा वन, क्योंकि निरंतरता की अवधारणा के अकॉर्डिंग। स्थायी संपत्तियों को ऐतिहासिक लागत घटाएं हास पर दिखाया जाना चाहिए। तो स्थायी संपत्तियों को ऐतिहासिक लागत में किस में दिखाया जाता है, ऐतिहासिक लागत में कौन सी में दिया जाता है, लागत अवधारणा में। तो क्या हो जाएगा फोर में डी। तो A B C three four one two, तो ये पहला ही ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
इनमें से कौन सा कथन असत्य है? चार ऑप्शन आपके सामने है, इनमें से आपको गलत आंसर बताना है कि इनमें से गलत कौन सा है। बताइए कौन सा है गलत। लेखांकन सिद्धांत वास्तविक मान्यताओं पर आधारित होते हैं, सही है। लेखांकन सिद्धांत उपयोगकर्ताओं को सूचना देते हैं, सही है। लेखांकन सिद्धांत सरल, समझने योग्य, वर्णनात्मक होते हैं, सही है। लेखांकन सिद्धांत वर्ष प्रति वर्ष परिवर्तित होते हैं, ये नहीं है, एक साथ एक निरंतरता के साथ होते हैं, तो डी ऑप्शन आपके गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लेखांकन मानक यानी कि जो लेखांकन के जो स्टैंडर्ड है वो जारी करते हैं, तो कौन करता है? आपके भारतीय चार्टर्ड लेखांकन संस्थान। कौन करता है? भारतीय चार्टर्ड लेखांकन संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से बही खातों के संबंध में कौन सा एक विषम है, यानी कि गलत कौन सा है, इनमें से आपको बताना है। बही खातों के संबंध में कौन सा गलत है, बताइए कौन सा गलत है बही खातों के संबंध में। इनमें से बही खातों के संबंध में कौन सा गलत है? बही खाते का कार्य क्षेत्र रिकॉर्डिंग, वर्गीकरण एवं सारांश से संबंधित है, गलत, क्योंकि ये अकाउंटिंग के वर्क है तीनों, ठीक है, किसके? अकाउंटिंग के। बही खाता मुख्य रूप से एक लिपिक कार्य होता है, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, बिल्कुल सही है। बही खाता मुख्य रूप से एक लिपिक कार्य होता है, यह बात बिल्कुल सही है। बही खाता केवल अभिलेखों का और अधिक से उपयोगी बनाने के लेखांकन पर निर्भर करता है, नहीं। आगे लेता हूं मैं थोड़ा सा। बही खाता लेखांकन प्रक्रिया के बाद होता है, नहीं, ठीक है, ये भी गलत हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपके, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट, लिपिक के वर्ग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरदर्शिता के सिद्धांत के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? तो दूरदर्शिता यानी कि रूढ़िवादिता, तो रूढ़िवादिता के सिद्धांत के अकॉर्डिंग इनमें से क्या सत्य है बताओ। तो इसमें क्या होता है कि आपके जो भावी हानि है उनको ध्यान में लेते हैं, वर्तमान वाली को तो नहीं लेते हैं, ठीक है, वर्तमान की जो हानियों को लेते हैं लेकिन लाभों को ध्यान नहीं लेते। किसको नहीं लेते? लाभों का ध्यान नहीं लिया जाता, ठीक है, उनको ध्यान में नहीं लिया जाता, लाभों को ध्यान में नहीं लिया जाता, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक लेखांकन का कार्य नहीं है? तो अकाउंटिंग का कार्य कौन सा नहीं है बताइए इनमें से। अभिलेखों को व्यवस्थित करना है, व्यवसाय की संपत्तियों की रक्षा करना है, परिणामों को अधिकतम करना, ये नहीं है, परिणामों को अधिकतम करना नहीं होगा, वैधानिक आवश्यकताओं को पूरा करना होगा। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, क्योंकि अभिलेखों को व्यवस्थित करना सही है, व्यवसाय की संपत्तियों को रक्षित करना, वैधानिक आवश्यकता पूर्ण करना सही है। तो गलत क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन आपके गलत हो जाएगा, परिणामों को मैक्सिमाइज करना। चार्टेड अकाउंटेंट अधिनियम पारित हुआ था, तो सीए अकाउंट अधिनियम पारित कब हुआ था आपके? उन्नीस सौ उनचास में। कब हुआ था? एक जुलाई उन्नीस सौ उनचास को।
ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन की परिभाषा से उसके निम्नलिखित कार्य उभरते हैं। तो कौन कौन से कार्य उभरते हैं निम्नलिखित में से, आपको इनमें से बताना है कौन कौन से होते हैं। पहले कौन सा होता है, बाद में कौन सा। लेखांकन की परिभाषा के अकॉर्डिंग बताइए कौन कौन से होते हैं, जल्दी बताइए कौन कौन से होते हैं। पहले आपके क्या होता है, पहले आपके क्या होता है, लेखा करना होता है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपके फर्स्ट नंबर पे हो जाएगा। पहले क्या करना होता है, लेखा करना होता है, ठीक है। फिर आपके वर्गीकरण करना होता है, ठीक है। फिर आपके संक्षिप्तीकरण करना होता है और जब जाके आपके इंटरप्रेटिंग होता है। तो क्या हो जाएगा आपके three two three one four two, क्या हो जाएगा three one four two, A option आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मूल्य लेखांकन समीकरण है? तो लेखांकन समीकरण कौन सा है, मैंने आपको बताया। संपत्ति क्या होगी, पूंजी प्लस दायित्व, क्या होगी, पूंजी प्लस दायित्व, क्या हो जाएगा, पूंजी प्लस दायित्व। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगर आप 5G Track Solution पर पहली बार वीडियो देखे हैं तो आप 5G Track Solution को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिया करो, यहाँ पर आपको सभी तरह के ऑफिशियल क्वेश्चन भी डिटेल सॉल्यूशन के साथ उपलब्ध करवाए जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, पूंजीगत व्यय से लाभ उपलब्ध होते हैं। तो फटाफट आपको बताना है, पूंजीगत व्यय से लाभ उपलब्ध होते हैं। पूंजीगत व्यय है उससे कौन से लाभ उपलब्ध होते हैं? तो पूंजीगत व्यय कौन सा होता है आपके लॉन्ग टर्म, कौन सा होता है, लॉन्ग टर्म होता है। ये कैसा होता है, लॉन्ग टर्म, तो यह हो जाएगा आपके दीर्घ अवधि वाला, क्या हो जाएगा, लॉन्ग टर्म, ठीक है। लॉन्ग टर्म एक वर्ष से अधिक वाले, ठीक है, जिसको बोलते हैं पूंजीगत, पूंजीगत व्यय। और आपके जो अल्प अवधि है इसमें आपके आते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी मद पूंजीगत प्रकृति की है? तो इनमें से बताओ कौन सी मद है जो आपके कैपिटल प्रकृति की है, बताइए कौन सी है। माल का क्रय है क्या? नहीं, ठीक है। आपके मरम्मत की लागत है क्या? नहीं है। मशीनरी की प्रतिस्थापन हेतु की गई मजदूरी ये क्या है, कैपिटल। क्यों है? यह आपके लॉन्ग टर्म प्रॉफिट देगी, ठीक है, क्या देगी, लॉन्ग टर्म प्रॉफिट, ठीक है। कारखाना के किराया ये रोज के होते हैं, ठीक है, ये भी नहीं होगा। तो ये किस में आएंगे, माल का किराया, मरम्मत की लागत, कारखाने किराया, ये रेवेन्यू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पुरानी का पुरानी कार दस हजार रुपये में क्रय की जाती है तथा इसकी मरम्मत हजार रुपये में बेचे जाते हैं। स्वामी के नाम में कार को पंजीयन कराने पर पाँच सौ रुपये वो होते हैं तथा बारह सौ रुपये डीलर के कमीशन के रूप में दिए जाते हैं। कार खाते में डेबिट की जाने वाली राशि कौन सी होगी? तो कौन सी की जाएगी, दस हजार प्लस हजार प्लस पाँच सौ प्लस बारह सौ, ठीक है। तो दस हजार प्लस हजार प्लस पाँच सौ प्लस बारह सौ, तो ये आपके किस में आएगी, लागत का योग होगा, टोटल लागत का योग होगा, तो कितना हो जाएगा आपके बारह हज़ार सात सौ। कितनी हो जाएगी टोटल डेबिट की जाने वाली कार के खाते में कितनी राशि होगी, बारह हज़ार सात सौ। वेरी इंपॉर्टेंट, पुरानी क्रय मशीनों की पूर्ण मरम्मत पर पच्चीस सौ रुपये व्यय किया गया, तो ये कौन सा होएगी, पुरानी क्रय की गई मशीन है तो उन पर पूर्ण मरम्मत करनी है, तो पच्चीस सौ का व्यय किया गया तो किस में आएगी आपके कैपिटल पर, ठीक है। पुरानी की गई तो ये लॉन्ग टर्म में आ जाएगा, ठीक है, पहले की पड़ी हुई है, ठीक है, किसमें आ जाएगा ये आपके लॉन्ग टर्म प्रॉफिट में आ जाएगा, तो पच्चीस सौ रुपये व्यय किए गए तो, ठीक है, क्योंकि ये स्थायी संपत्ति के निर्माण में भी आपके स्थायी संपत्ति की आपकी अगर क्षमता बढ़ानी है, ठीक है, उसकी कैपेसिटी, तो निर्माण मरम्मत में आपके पूंजीगत में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मशीनरी की स्थापना में सामग्री की लागत सात सौ रुपये तथा इसे हेतु भुगतान की गई मजदूरी चार सौ रुपये का डेबिट किया जाना चाहिए, तो किसमें किया जाएगा ये आपके बताइए किसमें किया जाएगा, सात सौ रुपये की मशीनरी की लागत और इसलिए भुगतान हेतु की गई मजदूरी चार सौ, तो किसमें आएगा ये, केवल मशीनरी के खाते में आएगा। किसमें आएगा, मशीनरी की, क्योंकि ये क्या बनेगा आपके स्थायी संपत्ति का खाता, क्या बनेगा, स्थायी संपत्ति का खाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के अनुक्रम में श्रीमती सरोज द्वारा पाँच हजार रुपये वर्दी पर व्यय किए गए धनराशि है, तो क्षमता बढ़ाएगी वो उत्पादन की क्षमता बढ़ा रही है, तो उत्पादन की क्षमता बढ़ाएगी तो किसमें आएगी ये, कैपिटल में। कैपिटल क्या होती है आपके लॉन्ग टर्म होती है, ठीक है, क्या होती है, लॉन्ग टर्म प्रॉफिट के लिए होती है। किसके लिए होती है, लॉन्ग टर्म के लिए। और स्थायी संपत्ति की अगर अगर कैपेसिटी बढ़ा रहे हो आप ना मरम्मत करके, तो कैपिटल में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरानी मोटर कार के नए क्रय की मरम्मत पर व्यय किए गए पाँच हजार रुपये डेबिट किए जाते हैं, तो ये किस पे किए जाते हैं डेबिट, मोटर कार के खाते में। किस में किए जाते हैं, मोटर कार के, क्योंकि ये क्या होती है आपके स्थायी संपत्ति, क्या होगी, स्थायी संपत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशीनरी की स्थापना में करने हेतु की गई दो हजार रुपये की मजदूरी की रोजाना मज प्रविष्टि होगी, ठीक है, तो क्या होगी भाई, रोजाना रोजाना मशीनरी की स्थापना करने हेतु जो भुगतान कर दिया आपने दो हजार रुपये, तो उसकी प्रविष्टि किस तरीके से की जाएगी, बताइए किस तरीके से की जाएगी। तो डाक क्या होगा, डेबिट मशीनरी, क्या debit machinery account the cash cash account दो हजार रुपये, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपके बी, ठीक है, डेबिट डेबिट मशीनरी अकाउंट, ठीक है, मशीनरी की स्थापना करने तो भुगतान किया आपने दो हजार रुपये, तो आप डेबिट कर रहे हो, ठीक है, मशीनरी के किसके लिए कर रहे हो आप, रिपेयरिंग के लिए, मशीनरी के रिपेयरिंग नहीं, मशीनरी के अकाउंट के लिए और कैश अकाउंट के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थायी झोपड़ों के निर्माण, क्या अस्थायी झोपड़ों के निर्माण हेतु जो सिनेमा घर के निर्माण हेतु आवश्यक थी तथा जिन्हें सिनेमा घर के तैयार होने के बाद गिरा दिया गया पर वह राशि है। तो पहले तो वो सिनेमा घर अस्थायी झोपड़ों के निर्माण के लिए थी, लेकिन सिनेमा घर का निर्माण होते उनको गिरा दिया, तो किसमें आएगी आपके पूंजीगत व्यय में, किसमें आएगी? कैपिटल व्यय में आएगी, क्योंकि तो तैयार होने के बाद गिरा दी गया तो वह राशि जो भी है आपके, तो वो किसमें आएगी आपके पूंजीगत व्यय में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यमान संपत्ति के संरचनात्मक कीमत परिवर्तनों पर पच्चीस हजार रुपये लगाए गए जिससे इसकी आयगत अर्जन क्षमता बढ़ जाती है। विद्यमान संपत्ति है उसके संरचनात्मक परिवर्तनों पर पच्चीस हजार रुपये लगाए गए जिससे उसकी आयोजन की जो अर्जन क्षमता बढ़ जाती है, क्या बढ़ जाती है? अर्जन क्षमता बढ़ जाती है। तो स्थायी संपत्ति की क्षमता बढ़ जाए तो वो किसमें आएगी आपके पूंजीगत व्यय में, किसमें आएगी? पूंजीगत व्यय में। हाल ही में क्रय की गई एक पुरानी कार का उपयोग करने से पूर्व मरम्मत पर व्यय किए गए पंद्रह सौ रुपये किसमें आएंगे? तो ये आपके पंद्रह सौ रुपये में आएंगे, किसमें आएंगे? क्योंकि ये भी क्या हो जाएगी आपके स्थायी संपत्ति कहलाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, एक नई मशीनरी की स्थापना व्यय को डेबिट किया जाता है, तो किसमें किया जाता है? आपके मशीन के खाता में किया जाता है। किसमें किया जाता है? मशीनरी अकाउंट में किया जाता है, ठीक है, क्योंकि मशीनरी खाता में आपके ये स्थायी संपत्ति का खाता बनता है। किसका बनता है? स्थायी संपत्ति का। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पुरानी मशीनरी के क्रय पर उसके ओवरहोलिंग पर पच्चीस सौ रुपये खर्च किए गए तो वह किस क्या कहलाएंगे? ओवरहोलिंग पर पच्चीस सौ रुपये खर्च करेंगे तो ये भी आपके क्या हो जाएगी? पूंजीगत व्यय में आएगी। किसमें आएगी? कैपिटल व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिनेमा हॉल में बैठने की क्षमता बढ़ाने के लिए खर्च की गई राशि क्या कहलाती है? तो सिनेमा हॉल में अगर आप बैठने की क्षमता बढ़ाते हैं तो वो पूंजीगत व्यय में आएगी, क्योंकि अगर उसकी कार्यशील और क्षमता बढ़ जाती है इस वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजीगत संपत्तियों के क्रय हेतु विदेशों गए संचालकों के यात्रियों के रूप में तीस हजार रुपए की राशि क्या है? तो पूंजीगत संपत्ति है उनके क्रय करने के लिए विदेश गए संचालकों के यात्रा के रूप में, वही वो पूंजीगत संपत्तियों को विदेश में खरीद रहे हैं, तो जो संचालक गए हैं उनकी यात्रा के रूप में जो खर्चा हुआ है तीस हजार रुपये की राशि, उसको क्या माना जाएगा? बताइए क्या माना जाएगा उसको? पूंजीगत व्यय में ही माना जाएगा उसको। किसमें माना जाएगा? पूंजीगत व्यय में। तो जो ऐसा व्यय, ठीक है, जो स्थायी संपत्ति की खरीद में खर्च हुआ है वो भी किसमें आता है आपके? स्थायी संपत्ति की खरीद के लिए हो रहा है पूंजीगत व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजीगत व्यय कहाँ से संबंधित होते हैं? तो पूंजीगत व्यय कहाँ से होते हैं आपके? बैलेंस शीट से। किससे होते हैं? बैलेंस शीट से संबंधित होते हैं। बैलेंस शीट के भी कौन से पक्ष से होते हैं? ये आपके संपत्ति पक्ष से होते हैं। कौन से पक्ष से? संपत्ति पक्ष से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक पूंजीगत, निम्नलिखित में से कौन एक पूंजीगत लेन देन है? तो बताइए इनमें से कौन है जो पूंजीगत लेन देन है? तो बताइए पूंजीगत लेन देन कौन सा है इनमें से, जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, पूंजीगत लेन देन इनमें से कौन सा है, पूंजीगत लेन देन कौन सा है बताइए। सामान की खरीद, मजदूर की भुगतान, माल को बेचना, मशीनरी की खरीद। तो ये मैंने आपको बताया मशीनरी की खरीद, ठीक है, स्थायी संपत्ति के लिए किसमें आएगी आपके, किसमें आएगी, पूंजीगत लेन देन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अचल संपत्तियों के अधिग्रहण के लिए किए गए व्यय को क्या कहेंगे? कोई अचल संपत्ति है, ठीक है, उसको अधिग्रहण कर रहे हैं तो उसको जो व्यय खर्च हो रहा है उसको क्या करेंगे, जो आपके अचल संपत्ति है वो सब क्या होती है, स्थायी, ठीक है, स्थायी संपत्तियों के व्यय को क्या कहते हैं आपके, कैपिटल व्यय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयगत व्यय संबंधित होते हैं, तो आयगत व्यय कहते हैं आपके पूंजीगत व्यय से, किससे कहते हैं, सॉरी आयगत व्यय कहते हैं आपके राजस्व व्यय से, यानी कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो आपके किससे संबंधित होते हैं, आर्थिक चिट्ठा से नहीं होते, आपके व्यापार खाता और लाभ हानि से दोनों से होते हैं। तो क्या हो जाएगा, बी और सी दोनों, ठीक है, व्यापार खाते से होते हैं और लाभ हानि खाते से। और आपके पूंजीगत व्यय होता है वो आपके बैलेंस शीट के इस संपत्ति पक्ष से होता है, किससे होता है, संपत्ति पक्ष से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यय, एक व्यय एक पूंजीगत व्यय है, क्यों है? तो एक व्यय खर्चा पूंजीगत व्यय क्यों होगा? क्योंकि उसकी जो भविष्य की अवधि है उसको लाभ पहुंचाना है, ठीक है, इस वजह से होगा, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म है, इसलिए क्या है, लॉन्ग टर्म है, लॉन्ग टर्म प्रॉफिट देगा इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मशीनरी की खरीद को इस प्रकार, मशीनरी खरीद को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया है। तो मशीनरी की खरीद को किस प्रकार वर्गीकृत किया गया है बताइए। तो मैंने आपको बताया स्थायी संपत्ति के लिए पूंजीगत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरीदी गई मशीनरी पर भुगतान किया गया भाड़ा। तो कोई मशीनरी खरीदी है उस पर भुगतान किया गया भाड़ा किसमें आएगा बताइए। भाड़ा भी उसके लिए जो भी खर्च होगा उसके लिए सब पूंजीगत व्यय में आएगा, ठीक है। तो जब तक वो up to ready to put to use, ठीक है, अप टू रेडी टू, ये वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, up to ready to put to use, जब तक जो भी खर्चा होगा जितना भी व्यय होगा वो सब पूंजीगत व्यय में आएगा। फर्नीचर की खरीद पर भुगतान किया जाने वाला भाड़ा, फर्नीचर की बात हो रही है यहाँ, पहले मशीनरी की, अब फर्नीचर की बात हो रही है, तो उसमें भी वही होगा आपके up to ready to put to use तक आपके क्या कहलाएगा, पूंजीगत व्यय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि संपत्ति खरीदने के लिए खर्च का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो भूमि संपत्ति के लिए वही आपके भूमि संपत्ति क्या होती है, आपके स्थायी होती है, ठीक है, तो क्या आएगा, पूंजीगत व्यय। भूमि खरीदने के लिए कानूनी अगर खर्च हो रहा है, भूमि खरीदने के लिए कानूनी खर्च है, वो भी किस में आएगा, आपके पूंजीगत व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनीतिक दल को प्राप्त है चंदा, राजनीतिक दल है उसको कोई चंदा प्राप्त हो रहा है तो वो किसमें आएगा? आपके पूंजीगत व्यय में आएगा। किसमें आएगा? राजनीतिक दल है उसको जो चंदा प्राप्त होता है वो भी आपके कैपिटल कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा। किसमें आएगा? Capital expenditure. आपको मैं अभी एक बार और बता देता हूँ कि जो ये आपके पूंजीगत व्यय होता है ये क्या-क्या होता है। यह आपके लॉन्ग टर्म के लिए होता है, फ्यूचर पीरियड के लिए होता है, मोर देन वन ईयर होता है, ठीक है। बैलेंस शीट इसके किससे होती है? आर्थिक चिट्ठे से संबंधित होते हैं ये सारे सारे, संपत्ति पक्ष से संबंधित होता है, ठीक है। और ये संपत्ति में भी स्थायी संपत्ति से होता है। संपत्ति मतलब कि up to ready to put to use तक की, ठीक है। जो आपके लेखाकार है सभी व्यय को योग करता है, स्थायी संपत्ति की लागत, ऐतिहासिक लागत का निर्माण होता है इसमें, ठीक है। जो आपका लेखाकार है पूंजीगत व्यय तब तक संबंधित स्थायी संपत्ति खातों को करेगा, डेबिट करेगा। इसमें क्या करेगा? पूंजीगत व्यय होगा तो उसमें से जो खाते हैं, पूंजीगत व्यय के जो खाते होते हैं ना, उसको क्या करता है? हमेशा डेबिट करता है। कैसे करता है? क्या करता है? हमेशा डेबिट करता है, ठीक है। और ऐतिहासिक लागत को बैलेंस शीट में संपत्ति पक्ष पर दिखाएगा, फिर उसे स्थायी संपत्ति पर ready to put to use की तिथि से हास लगाएगा, ठीक है। और यदि कोई व्यय किसी स्थायी संपत्ति के निर्माण स्थिति में लाने के लिए अनिवार्य है तो ऐसे व्यय भी पूंजीगत व्यय कहलाएंगे, ठीक है। जैसे अस्थायी झोंपड़ों का निर्माण भी क्या होएगा? पूंजीगत निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन, अचल संपत्तियों को कार्यस्थल पर लाने के लिए किए गए खर्च। अचल संपत्ति है, ठीक है, उनको कार्यस्थल पर लाने के लिए खर्च, ठीक है। अचल संपत्तियों के लिए, अचल संपत्तियों के लिए कार्यस्थल पर लाने के लिए किए गए खर्च किसमें आएंगे? ये भी आपके पूंजीगत व्यय में आएंगे। पूंजीगत व्यय में बहुत सारे, सबसे ज्यादा पूंजीगत व्यय में आते हैं, ठीक है। किसमें आते हैं? पूंजीगत व्यय में। ये मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया कि राजनीतिक, जो राजनीतिक दल है उसको चंदा प्राप्त करेंगे, राजनीतिक दल है उसको प्राप्त चंदा क्या आएगा? तो ये आपके आएगा आयगत प्राप्ति में। किसमें आएगा? आयगत प्राप्ति में आएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आयगत यानी कि रेवेन्यू में आएगा। क्यों आएगा रेवेन्यू में? ये ये वेरी इंपॉर्टेंट है। आयगत किस में आएगा? रेवेन्यू में। क्यों आएगा? कि ये जो है ना राजनीतिक दल कि वो अब चल नहीं पा रहे, तो उनको चालू कंडीशन में बनाए रखने के लिए, ठीक है, तो उनको चालू कंडीशन में बनाए रखने के लिए आपके चालू कंडीशन में बनाए रखने के लिए ही आपके क्या किया जाता है? आपके चंदा दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। कॉपीराइट प्राप्त करने के लिए एक प्रकाशक द्वारा किया गया व्यय। तो कॉपीराइट प्राप्त करने के लिए जो खर्चा हो रहा है तो उसके लिए क्या होगा? आपके पूंजीगत व्यय होगा, ठीक है। क्या होगा? क्या होगा? पूंजीगत व्यय, ठीक है। अमूर्त और अदृश्य संपत्तियों के लिए भी आपके क्या आएगा? पूंजीगत व्यय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यय को पूंजीगत व्यय के रूप में वर्गीकृत किया जाता है जब, कब? जब वो भविष्य के कई वर्षों के लिए लाभ के लिए हो, कब के लिए? लॉन्ग टर्म प्रॉफिट देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लेन देन पूंजीगत प्रकृति का है? तो बताइए इनमें से कौन सा लेन देन है जो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर का है, तो कौन सा है? एक कंपनी द्वारा एक ट्रक की खरीद, ठीक है, तो ये आपके कैपिटल में आएगा, ठीक है। पुराने टायर और ट्यूबों को बदलना, तो ये चालू हालतों में करने के लिए आएगा, तो ये आपके किसमें आ जाएगा? आयगत में आ जाएगा। ट्रक का बीमा करने के लिए ये भी आपके आयगत में आ जाएगा, ठीक है। ट्रक की मरम्मत भी आयगत में आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्यशील खर्च को कम करने के लिए खर्च किया गया पैसा व्यय है, बताइए क्या होगा? क्या होगा? पूंजीगत, तो ये होगा आपके लॉन्ग टर्म प्रॉफिट के लिए, क्या? लॉन्ग टर्म प्रॉफिट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपत्ति प्राप्ति, संपत्ति प्राप्त करने के लिए कानूनी शुल्क व्यय है, तो संपत्ति को अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं उसमें कानून के लिए जो शुल्क लगेगा वो भी आपके किसमें आएगा? पूंजीगत व्यय में। किसमें आएगा? पूंजीगत व्यय में। पुरानी मोटर कार को उपयोग में लाने से पहले उसकी मरम्मत पूंजीगत व्यय, तो उपयोग में लाने से पहले कर रहा है तो वो आपके सही है, उपयोग में लाने से वो बोलते हैं ना कि ready to put to use, ठीक है ना, तो उसके लिए पूंजीगत व्यय आपके सत्य हो जाएगा। क्या है कि ये बात सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किसान द्वारा एक जीवित स्टॉक की खरीदना करना, ठीक है। एक किसान अगर, अगर जीवित स्टॉक यानी कि लाइव स्टॉक खरीद रहा है तो लाइव स्टॉक यानी कि पशुधन की खरीद, तो ये क्या होगा आपके लॉन्ग टर्म प्रॉफिट होगा, एक साल से अधिक के लिए खरीदेगा तो क्या हो जाएगा? पूंजीगत व्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रायल रन पर किया गया खर्च, तो ट्रायल रन होता है उस पर किया गया खर्च आपके किस में आएगा? पूंजीगत व्यय होगा, क्योंकि ये भी लॉन्ग टर्म होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से खर्चे को संयंत्र की लागत में शामिल नहीं किया जाता? तो इसमें से कौन सा खर्चा है जो संयंत्र की लागत में शामिल नहीं किया जाता? बताइए कौन सा खर्चा है जो लागत में शामिल नहीं किया जाएगा, बताइए कौन सा है? संयंत्र का क्रय मूल्य किया जाएगा, स्थापना व्यय किया जाएगा, सुपुर्दगी किया जाएगा, रख रखाव, रख रखाव के लिए आपके किसमें आएगा? ये आपके आयगत में आएगा। किसमें आएगा? आयगत में। और बाकी तीनों किसमें आएंगे? आपके कैपिटल में आएंगे, यानी कि पूंजीगत आय व्यय में। एक पुराना फर्नीचर दस हजार में खरीदा गया, उसकी सौ रुपये में मरम्मत कराई, मरम्मत खाते को डेबिट किया जाना चाहिए। तो मरम्मत खाता किस में डेबिट किया जाएगा? वो किसी में नहीं किया जाएगा, ठीक है।
बताइए किसमें किया जाएगा मरम्मत खाता? या आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जो पुराना दस हज़ार रुपये में पुराना फर्नीचर था उसको दस हज़ार में खरीदे गया, पुराना ही फर्नीचर था, फर्नीचर भी वो भी पुराना दस हज़ार रुपये में खरीदा, फिर सौ रुपये में मरम्मत कराई, किसमें कराया जाएगा बताइए इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए जल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यतीत व्यय को निम्न नाम से जाना जाता है। तो जो व्यतीत व्यय है, ठीक है, उसको किस नाम से जाना जाता है? आपके आयगत व्यय, ठीक है। व्यतीत का मतलब कि एक्सपायर्ड, ठीक है। तो एक्सपायर्ड जो एक्सपायर्ड जो आपके एक्सपेंडिचर है उसको आयगत व्यय या रेवेन्यू व्यय भी कहते हैं। और अनएक्सपायर्ड को आपके क्या बोलते हैं? अनएक्सपायर्ड को क्या बोलते हैं? पूंजीगत व्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मशीन की मरम्मत के लिए सौ रुपये खर्च किए गए यानी ऐसी डेबिट की जाएगी। तो सौ रुपये खर्च किए गए वो किसमें की जाएगी? मरम्मत खाते में। किसमें की जाएगी? मरम्मत खाते में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयंत्र एवं मशीनरी के रखरखाव पर व्यय किए गए पाँच हजार रुपये किसमें आएंगे? संयंत्र मशीनरी पे किस पे आएंगे? आयगत व्यय। ये आपके रखरखाव की बात हो रही है, ठीक है। तो रखरखाव के लिए जो भी किया जाता है, चालू चालू करंट चालू हाथों में रखने के लिए आयगत में आते हैं। <clears throat> उखाड़ने तथा ढहाने के व्यय है, तो उखाड़ने तथा ढहाने के व्यय किस में आते हैं? आपके आयगत व्यय में आते हैं, ठीक है। किस में आते हैं ये? आयगत व्यय में, ठीक है, रेवेन्यू में, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के रखरखाव पर व्यय किए गए पाँच हजार रुपये होते हैं, <clears throat> तो किस में आएंगे ये? आपके आयगत व्यय में। किस में आएंगे? आयगत व्यय में, ठीक है, आगम व्यय में आएंगे, ठीक है, चालू हालत को बनाए रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुताई के व्यय हैं, तो पुताई जो करते हैं आप, पुताई करवाते हैं तो वो खर्चे किस में आते हैं आपके? चालू हालत बनाए रखने के लिए, यानी कि आगम व्यय में। विनिर्माण रखरखाव सब किस में आता है? रेवेन्यू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेशनरी के रूप में प्रयोग हेतु खरीदा गया कागज किस में आएगा? तो वो भी आपके किस में आएगा? रेवेन्यू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके ऐसे वे जिनके लाभ एक वर्ष से अधिक प्राप्त न हो वे कहलाते हैं। <clears throat> तो एक वर्ष से कम प्राप्त होंगे तो उनको क्या कहेंगे आप? क्या कहेंगे बताइए? एक वर्ष से कम है तो आयगत व्यय में आएंगे, वो रेवेन्यू में। किस में आएंगे? रेवेन्यू में, ठीक है। कारोबारी घंटों के बाद कैशियर द्वारा की गई चोरी से नकदी की हानि किसकी हानि होती है आपके? ये राजस्व हानि, यानी कि आयगत व्यय में होती है।
कर्मचारियों को वर्दी की आपूर्ति की जाती है। हर साल कर्मचारियों को दी जाने वाली वर्दी की कीमत पाँच हजार रुपये है। कर्मचारियों को वर्दी की आपूर्ति की जाती है और हर साल कर्मचारियों को दी जाने वाली वर्दी की कीमत पाँच हजार रुपये है। किसमें आएगी? राजस्व व्यय में। शराब विक्रेता द्वारा लाइसेंस प्राप्त करना किसमें आएगा? ये पूंजीगत व्यय में। किसमें आएगा? क्योंकि ये लाइसेंस है, ये अमूर्त में आता है और अमूर्त आपके मैंने बताया पूंजीगत। पेटेंट के नवीकरण शुल्क है, पेटेंट के नवीकरण शुल्क किसमें आएंगे आपके? राजस्व व्यय में, ठीक है। पेटेंट के जो नवीकरण शुल्क है वो राजस्व आएंगे, क्योंकि अमूर्त तो वो पंजीकरण पूंजीगत होते हैं, लेकिन नवीकरण में फिर आएगा। पुनर्विक्रय के लिए खरीदे गए माल की लागत किसमें आएगी? पुनर्विक्रय के लिए खरीदे गए माल की कीमत राजस्व में आएगी। किसमें आएगी? राजस्व व्यय में आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अचल संपत्तियों पर मूल्यह्रास का एक उदाहरण। अचल संपत्ति है उनका मूल्यह्रास का एक उदाहरण कौन सा है बताइए? ये आपके है राजस्व व्यय होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी विज्ञापन व्यय को क्या माना जाता है? तो भारी विज्ञापन व्यय को क्या माना जाता है? तो इसको माना जाता है आस्थगत आयगत व्यय। क्या माना जाता है? आस्थगत, यानी कि समय एक से पाँच वर्ष के बीच हो, ठीक है, और राशि बड़ी हो, बड़ी राशि और एक से पाँच वर्ष के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, विज्ञापन व्यय की गई बड़ी राशि होती है तो कौन से में होती है आपके? आस्थगत आयगत व्यय में होती है, आस्थगत आयगत व्यय में। एक नए उत्पाद के शुभारंभ हेतु एक विज्ञापन कार्यक्रम होता है, तो किसमें होता है ये? नए उत्पाद के लिए आस्थ-, आस्थगत आयगत व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजीगत प्राप्ति को प्रदर्शित करते हैं। पूंजीगत जो प्राप्ति होती है उसको किसमें प्रदर्शित करते हैं? तो ये आपके बैलेंस शीट में करते हैं। किसमें? बैलेंस शीट में भी किस पे करते हैं? संपत्ति पक्ष में। किसमें करते हैं? संपत्ति पक्ष में। और व्यापार खाते और लाभ हानि खाते में किसमें करते हैं आपके? आयगत व्यय में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयगत प्रकृति के रेवेन्यू प्रकृति के सभी व्यय एवं प्राप्तियां जाते हैं, किसमें जाते हैं बताइए? किसमें जाते हैं? व्यापार खाते में, लाभ हानि खाते में। तो ए और बी दोनों में ही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अचल संपत्ति की बिक्री से प्राप्त राशि राजस्व प्राप्ति का एक, एक उदाहरण है। तो अचल संपत्ति की बिक्री से प्राप्त जो राशि है, राजस्व प्राप्ति है, वो किसका उदाहरण होती है आपके? पूंजीगत प्राप्ति का। किसका होती है ये? यहाँ पे पूंजीगत प्राप्ति आना चाहिए था। क्या आना चाहिए था? पूंजीगत प्राप्ति। तो ये क्या है? गलत बात है, ठीक है, असत्य हो जाएगा। व्यापार में स्टॉक की बिक्री एक पूंजीगत प्राप्ति है। व्यापार में जो स्टॉक है उसकी बिक्री करी तो उसकी प्राप्ति कैसी होएगी? पूंजीगत है, गलत है, ये पूंजीगत नहीं होएगी। यहाँ पे क्या होएगी? राजस्व। क्या होएगी?
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पुरानी मशीन का स्क्रैप मूल्य पाँच हजार रुपये, तो ये किस में आएगा? यानी कि स्क्रैप मतलब कि कबाड़ मूल्य, तो जो आपके कबाड़ मूल्य है वो किस में आता है? कबाड़ मूल्य पूंजीगत प्राप्ति में आता है। किस में आता है ये? पूंजीगत प्राप्ति में कबाड़, ठीक है। यूटीआई से प्राप्त निवेशों पर, यूटीआई से प्राप्त निवेशों पर जो ब्याज है वो क्या होता है? आपके आगम प्राप्ति का होता है। किसका होता है? आगम या आयगत प्राप्ति का। कार्यालय में दूरभाष कनेक्शन हेतु एमटीएनएल को भुगतान किया, दस हजार रुपये की जमानत राशि दी, तो वो किस में आएगी? संपत्ति में। किस में आएगी? संपत्ति में। कार्यालय में दूरभाष कनेक्शन हेतु एमटीएनएल को भुगतान की गई दस हजार की जमानत राशि, जमानत राशि आपके दस हजार में आएगी क्योंकि फिर बाद में मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यवसायी की आय क्षमता का बढ़ाने के लिए व्यय की गई राशि है, तो आय क्षमता बढ़ाएंगे उसकी तो क्या है, किस में आएगी? पूंजीगत व्यय में, है ना, कैपेसिटी बढ़ाने के लिए पूंजीगत व्यय। सिनेमा चलाने हेतु लाइसेंस का व्यय, सिनेमा चलाने हेतु लाइसेंस ले रहे हैं तो किस में आएगा ये आपके? पूंजीगत व्यय में। किस में आएगा? पूंजीगत व्यय में, ठीक है, लॉन्ग टर्म। व्यापार के लिए क्रय किया गया कंप्यूटर एक है, तो व्यापार के लिए कंप्यूटर ले रहे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए काम आएगा, क्या आएगा? पूंजीगत व्यय। दोस्तों अगर अभी तक आपने जूनियर अकाउंटेंट के लिए पार्ट बी के लिए R S R, G F and R, trick दोनों की पाँच सौ या पाँच सौ MCQ, इकोनॉमिक्स के topic wise MCQ, auditing topic wise most repeated question, business organisation top MCQ, accountancy top MCQ, अगर इनको आपने देखे नहीं अभी तक वीडियो तो आप देख सकते हैं, वीडियो आपको मिल जाएगी, अवेलेबल है 5G Track Solution पे। दोस्तों वीडियो अभी तक अगर आपने लाइक नहीं की तो कर दीजिए, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आपके आगे है पहला क्वेश्चन है लेखांकन में, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है। कौन से हैं ये? एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है। लेखांकन में लेखा होता है तो क्या होता है? केवल मौद्रिक लेन देनों का होता है। अब तो रिवीजन चल रहा है अपना, क्योंकि ये कैसे क्वेश्चन बहुत बार आ गए। लेखांकन में क्या होता है? लेखों का केवल मौद्रिक लेन देन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लेखांकन की सीमा नहीं है? तो बताइए इनमें से कौन सी लेखांकन की सीमा नहीं है? लेखांकन परंपराओं पर आधारित होती है, अपूर्ण सूचना होती है, ठीक है, गुणात्मक सूचना का अभाव भी हो सकता है, कानूनी मामलों में प्रमाण। तो क्या हो जाएगा ये आपके बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ये कानून तीन इसकी आपकी सीमा है, लेखांकन परंपराओं पर आधारित, अपूर्ण सूचना, गुणात्मक सूचनाओं का अभाव। तो क्या हो जाएगा? कानूनी मामलों का प्रमाण, ये गलत हो <coughs> सॉरी।
पुस्तपालन मुख्यतः संबंध रखता है, जो पुस्तपालन होता है आपका बुक कीपिंग होता है, वो किससे संबंधित रहता है? ये वित्तीय समंकों का केवल लेखांकन करता है। किसका करता है? फाइनेंशियल जो स्टेटमेंट होता है तो उसका लेखांकन करना बुक कीपिंग का काम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लेखांकन की उपशाखा नहीं है? तो बताइए इसमें से सब फील्ड कौन सा नहीं है, बताइए जल्दी कौन सा नहीं है। वित्तीय लेखांकन है, प्रबंधीय लेखांकन है, लागत लेखांकन है, पुस्तपालन बुक कीपिंग आपके लेख accountancy का भाग है, अकाउंटिंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर अधिकारियों के लिए निम्न में से कौन सी सूचना सबसे अधिक उपयुक्त है? तो जो टैक्स ऑफिसर होते हैं उनके लिए सबसे वेरी इंपॉर्टेंट बात कौन सी है इनमें से? फर्म का नकदी शेष नहीं है, स्थायी संपत्तियों का पुस्तकीय मूल्य से नहीं है, वर्ष की उधार बिक्री नहीं है, वर्ष के दौरान कितना लाभ मिला, इसी के आधार पर जितना लाभ जितना लाभ देंगे होगा उतना टैक्स देना होगा। ठीक है, तो ये होगा आपके डी ऑप्शन। <clears throat> लेखांकन सिद्धांत सामान्यतः आधारित होते हैं, तो जो लेखांकन सिद्धांत है वो किस पर आधारित होते हैं? वस्तुपरकता पर। किस पर होते हैं? वस्तुपरकता पर। लेखा समीकरण आधारित है किस पर है? द्विपक्ष अवधारणा पर, यानी कि डबल एंट्री सिस्टम पर, ड्यूल एस्पेक्ट पर। पूनम एक फर्नीचर व्यापारी है, जिनमें से कौन सा लेन देन का उसकी पुस्तकों में लेखा नहीं किया जाएगा? तो किस चीज का नहीं किया जाएगा बताइए। पंद्रह हजार की लकड़ी खरीदेगी तो किया जाएगा, दस हजार का सोफा सेट खरीदेगी तो किया जाएगा, पाँच हजार का घरेलू फर्नीचर बेचना इसको नहीं जाएगा। भाई फर्नीचर व्यापारी तो फिर घरेलू चीज को क्यों बेचेगा, ठीक है, उसको थोड़ी गिना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूर्त संपत्ति नहीं है, <coughs> बताइए जल्दी फटाफट, मूर्त संपत्ति इनमें से कौन सी नहीं है? अमूर्त है, अमूर्त कौन सी आपकी? गुडविल यानी कि ख्याति। मशीनरी मूर्त है, रोकड़ कैश मूर्त है, स्टॉक मूर्त है। वित्तीय वर्ष के अंत में, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, वित्तीय वर्ष के अंत में जिस दौरान दो लाख का विक्रय हुआ, अंतिम स्टॉक दस हजार का हुआ, तो यह है, तो ये क्या कहलाएगी आपकी? घटना भी होगी और लेन देन दोनों होगा। ठीक है, क्या होएगा आपके? घटना भी होगी और लेन देन। ठीक है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पूंजीगत व्यय है? तो इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा पूंजीगत व्यय है। बताइए इनमें से कौन सा पूंजीगत व्यय है, जल्दी बताइए कौन सा है। भवन के निर्माण के लिए चुकाई गई मजदूरी, तो भवन के जो निर्माण किया उस चुका गई मजदूरी क्या कहलाएगी आपके? Capital expenditure. Next question, निम्न में से कौन सी संपत्ति अदृश्य संपत्ति नहीं है? अदृश्य संपत्ति नहीं है मतलब दृश्य है, तो दृश्य इनमें से कौन सी है?
बताइए कौन सी है दृश्य है? तो ये होगा आपके विनियोग। कौन सा होगा? विनियोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विपक्षीय अवधारणा के अनुसार कौन सा है? तो बताइए कौन सा है? संपत्तियां क्या होती है? दायित्व और पूंजी, लेखांकन समीकरण भी कहते हैं। रूढ़िवादिता का सिद्धांत कौन सा है? तो रूढ़िवादिता का सिद्धांत है वो क्या लेखा करता है आपके? भविष्य की सभी हानियों का, परंतु लाभों का नहीं करता वो, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपार्जन की अवधारणा आधारित है। उपार्जन की जो एक्रुअल की आपकी अवधारणा है वो क्या किस तरीके से रहती है? आपके मिलान के सिद्धांत पर होती है। किस पर होती है? मिलान के सिद्धांत पर। किस पर होती है? मिलान के सिद्धांत पर। आय को किससे मिलाया जाता है? व्यय से, ठीक है। और मिलान के सिद्धांत में आपके प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाया जाता है। निम्न में से किसके कारण स्थिति विवरण में संभावित दायित्व दिखाए जाते हैं? तो पूर्ण प्रकटीकरण का जो सिद्धांत है, पूर्ण प्रकटीकरण का, उसमें आपके स्टेट जो आपके पोजीशन स्टेटमेंट है उसमें सभी दायित्व होते हैं, उसको दिखाए जाते हैं फुटनोट में। के कारण एक छोटे कैलकुलेटर की लागत को व्यय माना जाता है, इसी संस्था के वित्तीय विवरण में संपत्ति नहीं माना जाता। तो छोटे कैलकुलेटर को व्यय किसमें माना जाता है? तो इसको कहते हैं सारता की अवधारणा में। किसमें? ये है आपके सारता की अवधारणा, सिर्फ इंपॉर्टेंट को ही बताओ, बाकी को मत दिखाओ, तो ये उसमें आता है। स्थायी संपत्ति पर डेप्रिसिएशन निम्नलिखित में से किस सिद्धांत के अनुसार लगाया जाता है? तो स्थायी संपत्ति पर डेप्रिसिएशन किस में लगाया जाता है? गोइंग कंसर्न में। किस में लगाया जाता है? गोइंग कंसर्न में। किस में दिखाया जाता है? आपके गोइंग कंसर्न में लगाया जाता है और आपके मैचिंग प्रिंसिपल में भी लगाया जाता है। किस में लगाया जाता है? मैचिंग प्रिंसिपल में। तो क्या हो जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन ए, फर्स्ट और सेकंड दोनों से। निम्न में से कौन सी आधारभूत लेखांकन मान्यता नहीं है? तो मान्यता इनमें से कौन सी नहीं है? गोइंग कंसर्न है, कंसिस्टेंसी, एक्रुअल, मैटेरियलिटी नहीं है। कौन सी नहीं है? मैटेरियलिटी। वित्तीय विवरणों में पैसों को न लिखना और संख्याओं को लिखना, तो ये किसमें होता है? आपके संख्याओं को लिखने के लिए वेरी इंपॉर्टेंट, यानी कि सारता उदाहरणा में, यानी कि सिर्फ इंपॉर्टेंट को ही लिखना है। लेखांकन की वह शाखा जो निर्णय हेतु समकों के प्रक्रियाकरण एवं प्रस्तुतिकरण से संबंधित है। जो निर्णय के लिए समंकों का प्रक्रियाकरण और प्रस्तुतिकरण से संबंधित है, तो उसको क्या माना जाता है? आपके उसको मैनेजमेंट लेखांकन माना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना। समंकों के प्रक्रियांकन और प्रस्तुतिकरण से संबंधित कौन सी होती है आपके? मैनेजमेंट लेखांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामाजिक लेखांकन है जो आपके सोशल अकाउंटिंग है, अकाउंटिंग है, उसका अभिप्राय क्या होता है? तो सामाजिक आय में लागत का लेखा करना, सामाजिक आय एवं लागत का लेखा करना किसमें आएगी? आपके सोशल अकाउंटिंग में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टॉक के मूल्यांकन के संबंध में एक नियम का पालन होता है। लागत मूल्य में बाजार मूल्य दोनों में से जो कम हो, इस सिद्धांत के परिणाम स्वरूप कभी स्टॉक का मूल्यांकन लागत मूल्य पर किया जाता है तो कभी बाजार मूल्य पर लेखांकन के सिद्धांत का प्रयोग होता है। तो किसमें होता है ये? रूढ़िवादिता की संबंधित प्रणाम, ठीक है, किसमें होता है? रूढ़िवादिता के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखांकन की विभिन्न शाखाओं के विकास का क्या, लेखांकन की विभिन्न शाखाओं के विकास का क्रम कौन सा होगा? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, क्रम बताना है आपको। परिचालक लेखांकन, ठीक है, फिर इससे वित्तीय लेखांकन, फिर इससे लागत लेखांकन, फिर इससे प्रबंध लेखांकन, इससे फिर सामाजिक लेखांकन। तो परिचारक लेखांकन से स्टार्ट होके और सामाजिक लेखांकन तक कार्य करना, ये किसमें आते हैं आपके सब लेखांकन की शाखाओं का विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसे आवश्यक तत्व के रूप में स्वीकार कर लिया गया हो उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसको? अवधारणा, कंसेप्ट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संपत्ति बराबर दायित्व प्लस पूंजी क्या है? तो ये आपके लेखांकन समीकरण कहलाती है। आम सहमति पर आधारित व्यवहार एवं रस्म, उसको क्या कहते हैं? परंपरा। क्या कहते हैं? परंपरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरु लिमिटेड ने 10 लाख में मशीन को क्रय किया और स्थापना व्यय बीस हजार रुपए। इस मशीन का बाजार मूल्य 12 लाख रुपए है। कंपनी के वर्ष के अंत में मशीन को बाजार मूल्य पर मूल्यांकित किया। यह किस अवधारणा का उल्लंघन है? तो किसका है ये? लागत के अवधारणा का। किसका है? लागत के अवधारणा का उल्लंघन, ठीक है। पैसों की भूल राउंड आंकड़ों में वित्तीय विवरण में दिखाना पर आधारित है। तो पैसों की भूल एवं राउंड आंकड़ों में वित्तीय विवरण में दिखाना, तो ये आपके पैसों की भूल और राउंड आंकड़ों में दिखाते हैं, तो ये किसमें आता है आपके? बताइए किसमें आता है आपके? मैंने कहा कि आपको इम्पोर्टेंट को ही दिखाना है, मतलब पैसों को नहीं दिखाना, तो केवल आपको रुपए को दिखाना है पूर्णांकों में, तो वो आपके सार था, इम्पोर्टेंट को दिखाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, देनदार पचास हजार रुपए पर पाँच परसेंट की दर पर देनदारों पर बट्टा करना है, तो ये किस अवधारणा के तहत करते हैं बताइए? तो ये करते हैं आपके रूढ़िवादिता के तहत। किसके तहत? यह आता है डूबत आयोजन में। Next question, G double A P है, जी डबल ए पी क्या है आपके? सामान्य स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत। क्या होता है? सामान्य स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत है, उसको क्या बोलते हैं? जी डबल ए पी, जनरल आपके assured accounting principle. Next question, लेखांकन के कुछ कुछ निश्चित नियम होते हैं जिनका अनुसरण लेखांकन लेखाकार लेन देन को रिकॉर्ड में वित्तीय विवरण बनाते समय करता है। अनेक लेखांकन अभ्यास की विचारधारा के द्वारा होने वाली गलतियों के अवसर पर अस्पष्टता को यह नियम कम करते नियम है। तो कौन सा नियम होता है?
बताइए ये कौन सा होता है? लेखांकन मानकों के नियम होते हैं। कौन से लेखांकन जो अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड होते हैं उनके होते हैं, ठीक है, ये नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसमें क्या आएगा। ये है आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है, जनवरी एक इकतीस दिसंबर, संपत्ति तीस हजार, दायित्व तेरह हजार, पूंजी सोलह हजार पाँच सौ। तो वर्ष के दौरान स्वामी द्वारा चार हजार के आहरण किए गए, तो पूंजी की राशि एक जनवरी को क्या होगी? बताइए पूंजी की राशि एक जनवरी को क्या होगी? बताइए फटाफट क्या होगी एक जनवरी को राशि। तो इसमें आपके ऑप्शन आएगा, आप इसका सॉल्यूशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। सत्रह हजार कितना आएगा? सत्रह हजार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लेखांकन अवधारणा नहीं है? तो बताइए इनमें से कौन सी लेखांकन की अवधारणा नहीं है? बताइए। प्रणालीगत अवधारणा कौन सी? अस्तित्व संबंधी अवधारणा होती है, चालू व्यवसाय होती है, द्वैत पक्ष भी होती है, ठीक है, प्रणालीगत नहीं होती। <coughs> सॉरी। प्राथमिकता निर्धारण, मार्शलिंग टेक्निक पारिभाषिक शब्द किसके लिए उपयोग किया गया? तो मार्शलिंग टेक्निक किसके लिए किया गया? बैलेंस शीट के लिए। किसके लिए? चिट्ठा के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकस्मिक देयता के प्रदर्शन का कारण क्या है? तो आकस्मिक देयता के क्या है? प्रदर्शन के संपूर्ण प्रकटन की डिस्क्लोजर की परंपरा। किसके कारण है ये? डिस्क्लोजर की परंपरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अदत्त व्यय खाता क्या होता है? तो बताइए इनमें से अदत्त व्यय खाता क्या होता है? ये होता है आपके व्यक्तिगत खाता होता है। क्या होता है? व्यक्तिगत खाता, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत खाता। नेक्स्ट है, लेखांकन के दूरदर्शिता सिद्धांत के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? तो बताइए क्या है? भावी हानियों को ध्यान में नहीं रखना, तो भावी हानियों को ध्यान में रखना जबकि लाभ को नहीं रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक लेखांकन प्रणाली के जनक कौन है? तो आधुनिक लेखांकन प्रणाली के जनक कौन है आपके? लुकास पेसियोली। कौन है? Lucas Pacioli. Next question, भाषा से संबंधित प्रक्रिया कौन सी है? तो भाषा से संबंधित प्रक्रिया कौन सी, जल्दी बताइए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अकाउंटिंग एक भाषा से संबंधित प्रक्रिया है। दोस्तों इसी के साथ आपके सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। ये आपके फर्स्ट चैप्टर के हैं, सेकंड चैप्टर आपके सामने जल्दी आएगा। इसके पहले आप ऑडिटिंग के, बीओ के, आप G F N R, R S R सभी के क्वेश्चन देख सकते हैं। वो वेरी इंपॉर्टेंट है आने वाली एग्जाम के लिए, फर्स्ट रिवीजन में भी काम आते हैं। धन्यवाद।